नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। और आज हम लोग बात कर रहे हैं इकोनॉमिक्स के बारे में, इकोनॉमी के बारे में हम लोग बात करेंगे। जाहिर है भारत की इकोनॉमी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं आज, ठीक है। और आज से हमारा जो टॉपिक है वो भारत के इकोनॉमी के ऊपर ही है। प्लस में कुछ दुनियादारी भी देख लेंगे, यानी कि विश्व इकोनॉमी के बारे में थोड़ा सा भी बात हम लोग भी कर लेंगे इसके साथ, जो संदर्भ में पॉइंट आएगा उसके साथ, ठीक है। एक दूसरी बात यह है कि चूंकि आप जानते हैं कि बजट आ चुका है तो हम लोग बजट के ऊपर भी बात करेंगे और आर्थिक सर्वेक्षण के इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर भी हम लोग बात करेंगे आज, ठीक है ना। आज तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन हाँ, इस टॉपिक जो हमने इकोनॉमी शुरू किया है उसके साथ हम ये करते हुए चलेंगे। और हर टॉपिक के साथ जहाँ कहीं भी डेटा की बात आएगी तो हम कोशिश करेंगे कि हम आपको रिसेंट डेटा आप तक पहुँचाएं, बिल्कुल रिसेंट डेटा। इससे क्या होगा, चाहे वो बजट से लिया गया डेटा हो, चाहे वो आर्थिक सर्वेक्षण नए वाले से लिया गया डेटा हो, इससे क्या होगा कि आप जो चीज़ current affairs में पढ़ रहे होंगे वो एक तरीके से आपका रिवीजन हो जाएगा हमारे साथ, यानी कि वो रिवीजन की एक तरीके की प्रोसेस में गुजर जाएगी, तो चीज़ें याद रह जाएंगी और एग्जाम तक कैरी हो जाएगा। एक दूसरी बात कि इकोनॉमी में आप बड़ा तरीके से समझिएगा, हमको बहुत अच्छे तरीके से हम आपको बताएंगे, घर से समझा देंगे, आपके पैकेट से समझा देंगे, सब्जी और चावल से हम आपको इकोनॉमी को समझाने की कोशिश करेंगे, मतलब छोटी छोटी पॉइंट से पूरी इकोनॉमी को समझाने की कोशिश करेंगे। तो इसको भी बड़े ध्यान से आप समझिएगा बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो इकोनॉमी को लेकर के ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जो भी चीज़ हम आपको समझा देंगे वो बड़ा इंपॉर्टेंटली आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे, है ना। ये हमारा विश्वास है आपके साथ और मुझे लगता है कि आप मेरे विश्वास पे खरा भी उतरेंगे। आप सिर्फ न्यूट्रल होकर के हमें समझने की कोशिश कीजिए जो मैं आपको समझाऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। इकोनॉमी की बात अगर हम करते हैं तो इकोनॉमी है क्या, ये इकोनॉमिक्स क्या है? तो दरअसल ये एक इस इकोनॉमिक्स में हम ये स्टडी करते हैं कि किस तरीके से जो रिसोर्सेज हैं हमारा, उस रिसोर्सेज का उत्पादन, उसका उपभोग और वितरण करते हैं, वो हमें इकोनॉमिक्स बताती है, वो उसका अध्ययन ही इकोनॉमिक्स है, ठीक है ना। कि रिसोर्सेज का उत्पादन, वितरण, उपभोग और वितरण, है ना। अब यहाँ पे अगर इस उत्पादन, वितरण और उपभोग को अच्छे तरीके से समझे तो कुछ इस तरीके से है कि मान के चलो, एग्जाम्पल बताते हैं, आपके घर तक पहुँचते हैं, आपका आपके पास रिसोर्स है एक हज़ार रुपये और अब इसका उपभोग करना है, तो आप कैसे उपभोग करेंगे ये तय होता है कि प्रायोरिटी क्या है। कैसे उपभोग करेंगे ये तय होता है कि प्रायोरिटी क्या है। तो अगर हम यहाँ पे तीन चार प्रायोरिटी की बात कर ले, तीन चार प्रायोरिटी की बात कर ले, तो जिसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हेल्थ का, यानी कि फूड का।
हेल्थ फूड का ही इशू मान लीजिए, भोजन मान लीजिए, क्योंकि ये डायरेक्टली हेल्थ से रिलेटेड है, तो भोजन या दूसरे जो भी हेल्थ के इश्यूज हैं उसके बारे में एक। दूसरा हमारे पास आ जाएगा क्लॉथ, यानी कि कपड़े, कि हमारे पास कपड़े दूसरा पॉइंट है। तीसरा हमारे पास एजुकेशन आ जाएगा, एजुकेशन आ जाएगा, ठीक है। और चौथे में हम कुछ भी लिख सकते हैं, मान के चलो हम चौथे में लिख लेते हैं मोटर बाइक, ठीक है, मोटर बाइक। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि हमारा इन चारों में सबसे प्राइम जो कंसर्न है वो क्या है, बात समझिए आप बड़े आसान तरीके से, ठीक है। इन चारों जो ऑप्शन हमारे पास है, health, cloth, education, motor bike, इसमें सबसे प्राइम हमारा कंसर्न क्या है, सबसे मुख्य हमारा क्या पॉइंट है जिसके साथ हम अपने पैसे को खर्च कर सकते हैं। उसके बाद अगर पैसा बचता है, अगर यहीं पे एक हज़ार के जगह अगर एक लाख रुपया होगा तो फिर हम चीज़ों को अलग तरीके से हैंडल करेंगे। फिर भी हमारा प्राइम सोर्स क्या है, तो हमारा प्राइम है हेल्थ या फूड। सबसे पहले हम इसी के ऊपर खर्च करेंगे, क्योंकि खाना होगा, भोजन होगा तो हम जिंदा रह पाएंगे, और अगर हम जिंदा रहें तो फिर हम जो है ना हेल्थ और सॉरी तब हम एजुकेशन और मोटर बाइक या कपड़ों के बारे में बात कर सकते हैं। लेकिन हम जिंदा ही नहीं हैं तो फिर हम वो मोटर बाइक को लेके क्या करेंगे या उन कपड़ों को लेके क्या करेंगे। हेल्थ, अब अगर हेल्थ से कुछ पैसा बच जाता है तो हम अपने कपड़ों के बारे में बात करेंगे कि कम से कम ऐसा कपड़ा हो जो हमारा शरीर ढक सके, क्योंकि सोसाइटी मनुष्य जो है ना एक आ, आ, क्या बोलते हैं, बुद्धिशील प्राणी है, और बुद्धिशील प्राणी में कपड़ों कपड़े पहन के रहना एक सोसाइटी की ज़रूरत है, सोसाइटी का मांग है। वैसे ईश्वर तो हमें कपड़ों के साथ पैदा नहीं किए थे, लेकिन हमारा समाज ऐसा है तो हम उसमें कपड़े पहन के रहेंगे, तो दूसरा हमारा कपड़ा इंपॉर्टेंट होगा। और उसके बाद सिंपल है कि तीसरा हमारे पास पैसे बचेंगे तो हम एजुकेशन में खर्च करेंगे, क्योंकि और फिर अगर हमारे पास ज़्यादा पैसा हुआ, एक हज़ार से ज़्यादा या उससे बहुत ज़्यादा पैसा हुआ, तो हम मोटर बाइक या दूसरे कोई चीज़, मान के लो जूता, तो जूता ज़रूरी नहीं है उतना जितना कि ज़रूरी कपड़ा है, क्योंकि कपड़ा अगर हमारा हो गया है तो चलो ठीक है, पैसा होगा तो जूता हो जाएगा, नहीं तो टूटे हुए चप्पल से भी काम चल जाएगा, वो भी नहीं तो पैदल भी। आप जानते हैं कि हमारे देश में इतने सारे लोग हैं, आ, कितने पुरस्कार ले लेने के लिए आए हैं, जो कि पद्म भूषण और पद्मश्री, जिनका तस्वीरें वायरल हुआ है, जो बिना चप्पल और बिना जूते के राष्ट्रपति भवन तक पहुँचे हैं। तो ये चीज़ें प्राइमरी नहीं हो सकता, ये सेकेंडरी है। तो प्राइमरी जो चीज़ें हैं वो, और उसमें भी अगर इंपॉर्टेंट है तो वो हमारा सबसे पहले हेल्थ है, उसके बाद हमारे पास कपड़ा या एजुकेशन है। एजुकेशन भी हमारा प्राइमरी कंसर्न ही है, ठीक है ना, लेकिन मोटर बाइक हमारा प्राइमरी कंसर्न नहीं हो सकता है, ये बात भी आप समझ लीजिएगा। तो जो रिसोर्स है उसको आप किस इंटेलेक्चुअलिटी के साथ बंटवारा करते हैं, यही इकोनॉमिक्स है, किस किस बुद्धिमत्ता के साथ बंटवारा करते हैं।
अब आज के समय में हो क्या रहा है, मैं देखो इकोनॉमी जब मैं पढ़ाऊंगा तो बहुत सारी बातें करूंगा और लिखना आपको कम होगा, तो बहुत सारी बातें करने से क्या होता है कि आपकी समझ बढ़ेंगी, समझ गए ना। जैसे आज के समय में क्या हो रहा है कि लोग पैसा कमा रहे हैं बीस हज़ार, लेकिन उनका लाइफ स्टाइल ऐसा लग रहा है देखने में कि वो एक लाख रुपया। तो आपको बीस हज़ार के लाइफ टाइम लाइफ स्टाइल से ऊपर उठ करके अगर आप एक लाख की लाइफ स्टाइल तक जाते हैं तो फिर आपके पास रिसोर्सेज कम है, तो आपके ऊपर कर्जे या फिर दूसरे तरह की समस्या शुरू हो जाएगी और परेशानी में आना शुरू हो जाएंगे। तो हमेशा जो इकोनॉमी हमें ये सिखाती है कि किस तरीके से बुद्धिमत्ता पूर्वक हमें खर्च करने चाहिए, ये बात हमें इकोनॉमी सिखाती है। तो सबसे पहला हमने प्राइम कंसर्न के बारे में बात कर लिया, और ये बात हिंदी इंग्लिश में भी लिखा हुआ है कि हमें इस बात का अध्ययन है कि समाज अपने रिसोर्सेज, रिसोर्सेज का मतलब संसाधन, तो वस्तुओं का उत्पादन करने और उन्हें विभिन्न लोगों के बीच वितरित करने के लिए दुर्लभ संसाधन का उपयोग कैसे करता है, यानी कि संसाधनों का उपयोग समाज कैसे करता है उत्पादन करने और उसको वितरण करने में। इसको अगर घर तक लेके आ जाएंगे तो फिर उसी संसाधन को हम इस तरीके से बांटे हैं, हेल्थ, क्लॉथ, एजुकेशन या मोटर बाइक। जरूरी क्या है इन चारों में से सबसे पहला प्राइम कंसर्न क्या है, ठीक है। चलिए, ये एग्जाम्पल के तौर पे था, इसको आप अपने घर से दूसरे तीसरे एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं, है ना। बात समझ में आ रहा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग इकोनॉमी में। कुछ देश के बारे में अगर बात कर ले कि किसी भी देश के क्या लक्षण होते हैं इकोनॉमी के, अगर उसके ऊपर थोड़ा सा बात करें तो हमें क्या दिखाई पड़ता है कि मुख्य रूप से तीन तरीके के देश हमारे दुनिया में पाए जाते हैं मुख्य रूप से। एक जो अल्प विकसित है, यानी कि जहाँ पे विकास नहीं हुआ है, और दूसरा जो विकासशील है, यानी कि विकास के अवस्था में है, आगे बढ़ रहा है, और तीसरा जो विकसित है, यानी कि ऑलरेडी अपने अचीवमेंट को पूरा कर चुका, अब उसमें वहाँ पर एक एक सिचुएशन की अवस्था आ गई है, अब चीज़ें थोड़ी सी भी आगे बढ़ेंगी तो बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था हो जाएगी। एग्जाम्पल अगर आपको समझे तो एक अल्प विकसित देश जो कि अभी बिल्कुल डेवलप नहीं हुआ है, अफ्रीकन कंट्री के किसी देश की बात अगर हम कर ले, जैसे चाड की बात कर ले या फिर बर्किना फासो की बात कर ले, या फिर हम नीचे में चले जाए तो लेसोथो की बात कर ले, या और भी कंट्रीज़ की बात, नाइजर की बात, और भी कंट्रीज़ की बात आप यहाँ पे कर सकते हैं। जब विकासशील देशों की बात करते हैं तो आप भारत की बात कर ले, आप, आप पाकिस्तान की बात कर सकते हैं। हालांकि पाकिस्तान तो विकासशील और विकसित के बीच में है, लेकिन फिर भी डेवलपिंग कंट्री में उसको बात कर ले, या फिर हम साउथ अफ्रीका की बात कर ले, ब्राज़ील की बात कर ले, अर्जेंटीना की बात कर ले, तो ये सब डेवलपिंग कंट्री है, डेवलपिंग कंट्री। लेकिन जब डेवलप कंट्री की बात करते हैं तो फिर हम चले जाते हैं अमेरिका में, USA, United State of America, Canada की बात कर लेते हैं, फिर हम ब्रिटेन की बात कर लेते हैं, फ्रांस की बात कर लेते हैं, जर्मनी की बात कर लेते हैं, रसिया की बात कर लेते हैं, तो ये नीदरलैंड की बात कर लेते हैं। दीज आर डेवलप्ड कंट्री, है ना, जो विकसित है, है ना। तो ये लक्षण जो है ना कैसे पकड़ में आएगा, तो एक बड़ा सिंपल है जो कभी कभी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाएगा और ये कंसेप्चुअल है, इस बात को समझिएगा। तो वो क्या है कि देखो, जो अंडर डेवलप्ड कंट्री होगा, यानी कि अल्प विकसित, जिसको अविकसित देश बोलते हैं, अगर अंडर डेवलप कंट्री होगा तो वहाँ के इकोनॉमी में जो एग्रीकल्चर का पार्टिसिपेशन होगा, चाहे वो जॉब देने में एग्रीकल्चर का पार्टिसिपेशन हो या जीडीपी के बढ़ाने में एग्रीकल्चर का पार्टिसिपेशन हो, किसी तरीके से वो अपने हायर लेवल पे होगा, अपने हायर लेवल पे होगा। जैसे मैंने जो पहले एग्जांपल लिया, अगर भारत के दृष्टि से इसको समझे तो थोड़ा सा मैं आपको भारत की दृष्टि से दिखाता हूँ। जिस समय भारत आज़ाद हुआ था 1947 में, उसके बाद जो हमारी इकोनॉमी थी काफ़ी सालों तक वो कृषि आधारित थी और हमारे इकोनॉमी में यानी कि हमारे जीडीपी में एग्रीकल्चर का योगदान 40 परसेंट से ज़्यादा था, 46 परसेंट तक एग्रीकल्चर का योगदान रहा है हमारे जीडीपी में और जॉब क्रिएशन में भी। ठीक है, चलिए उसके बाद धीरे धीरे जब चीज़ें आगे बढ़नी शुरू होती है और हम डेवलपिंग डेवलपिंग कंट्रीज़ की तरफ आगे बढ़ना शुरू करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि हमारे यहाँ, हम भारत के एग्जाम्पल से ही बात कर रहे हैं, हमारे यहाँ सर्विसेज बहुत तेज़ी से आगे बढ़े, इंडस्ट्रीज़ भी आगे बढ़ी, लेकिन सर्विसेज उससे तेज़ी से आगे बढ़ा। तो अगर इंडस्ट्रीज और सर्विसेज आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं तो फिर हम एक डेवलपिंग कंट्रीज में आना शुरू हो जाते हैं और इनका योगदान हमारी इकोनॉमी में बढ़ जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिएगा कि इंडस्ट्रीज़ का योगदान हमारी इकोनॉमी में 28-28 परसेंट तक है लगभग, और सर्विसेज का योगदान आज के डेट में हमारी इकोनॉमी में 50 परसेंट बावन परसेंट के आसपास है, यानी 50 प्लस है। तो ये बहुत बड़ा योगदान है कि आपके जीडीपी का 50 प्लस जो है ना सिर्फ सर्विसेज से आ रहा है, आपके जीडीपी का लगभग 28 से 30 परसेंट आपके इंडस्ट्री से आ रहा है। तो ये दोनों को अगर ऐड कर देते हैं तो हमारा लगभग 18-19 परसेंट ही बच जाता है एग्रीकल्चर के लिए। तो हमारे जीडीपी में एग्रीकल्चर का योगदान मात्र 17-18 परसेंट ही दिखाई पड़ता है। तो ये एक डेवलपिंग कंट्री का लक्षण है जहां पे इंडस्ट्री आगे बढ़ रही है, सर्विसेज आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, अगर हम इसको डेवलप कंट्री के ऊपर बात करें यानी कि विकसित देशों की तरफ से बात करें तो वहाँ हम क्या देखते हैं कि सर्विसेज और इंडस्ट्री अपने हायर लेवल पे होते हैं, यानी कि उनका योगदान इकोनॉमी में 80 प्रतिशत तक, पचासी प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत तक होता है और एग्रीकल्चर का योगदान बहुत कम होता है, बहुत पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात परसेंट, या फिर डिपेंडेंसी ऑन एग्रीकल्चर लिस्ट होता है। इसको अगर दूसरे अर्थ में समझे तो मैं आपको बताता हूं, क्योंकि जो मैंने ये बात बताया है ये कभी-कभी आपको दिक्कत महसूस करा सकता है। कैसे? जैसे न्यूजीलैंड हो गया, स्वीडन होगा, यहाँ पे एग्रीकल्चर के कारण डेवलप कंट्री कहलाया है ये, लेकिन वहाँ पे भी मैं एक बात करना चाहता हूँ। जब इंडस्ट्री आपके, जैसे कि हमारे देश में आज के डेट में एग्रीकल्चर पे, हमारे देश में आज के डेट में एग्रीकल्चर पे 46 परसेंट आबादी जो है ना वो जॉब के लिए डायरेक्टली इनडायरेक्टली डिपेंड है, ठीक है, 46 परसेंट। अब इतनी बड़ी आबादी अगर एग्रीकल्चर पे डिपेंड है तो ये आपके अर्थव्यवस्था की कमजोरी है, ठीक है, क्योंकि इतनी बड़ी आबादी को एग्रीकल्चर से अगर रोजगार मिल रहा है तो वो रोजगार पूर्ण नहीं होगा, वो अलग तरीके का रोजगार होगा जिसमें छिपी हुई बेरोजगारी जैसी समस्या होंगी, जिसमें लिस्ट जो आपका पर कैपिटा इनकम होगा उसकी समस्या होगी। तो ये सारी समस्या एग्रीकल्चर पे डिपेंड होने के कारण होती है। ये हर इकोनॉमी की कहानी है, इसको आप समझिए, ठीक है, पॉइंट। लेकिन जैसे ही आप डेवलप कंट्री की तरफ जाते हैं तो मैक्सिमम आबादी 90% तक आबादी जो है ना आपके दूसरे कार्यों में इन्वॉल्व होता है, 10% आबादी या उससे भी कम आपके एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व होता है। तो वहाँ पे फिर पर कैपिटा इनकम भी इंक्रीज होता है, वहाँ पे फिर छुपी हुई बेरोजगारी यानी कि एक ही काम में 4-5 लोगों को लगा हुआ, ये छुपी हुई बेरोजगारी कहलाता है, वो भी नहीं होगा। तो ये चीज़ें आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है। तो तीन लक्षण, जो लक्षण हमने बताया वो आपके एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और सर्विसेज के हिसाब से अंडर डेवलप, डेवलपिंग और डेवलप कंट्री की बात हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया, ठीक है ना। अब एग्जाम्पल आप लोग अच्छे तरीके से समझते हैं, आए दिन अखबारों में इसके बारे में बात होते रहती है, है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ है जो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है कि एडम स्मिथ को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहा जाता है और इनका एक किताब जो बहुत इंपॉर्टेंट है वेल्थ ऑफ नेशन। ये वेल्थ ऑफ नेशन से आगे भी आपको क्वेश्चन पड़ जाएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वेल्थ ऑफ नेशन किसने लिखा, तो एडम स्मिथ ने, और इसे फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहा जाता है या अर्थशास्त्र के पिता कहे जाते हैं एडम स्मिथ को। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है तो मैंने इसको यहाँ पे इंक्लूड कर लिया है पूरे के पूरे स्लाइड में। अब चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो हमें इकोनॉमी में दो चीज़ें, इकोनॉमिक्स को दो व्यूज से देख देखते हैं हम लोग। दो प्रकार के यहाँ पे बातें होती है, एक होता है माइक्रो इकोनॉमिक्स और एक होता है मैक्रो इकोनॉमिक्स। माइक्रो मतलब होता है सूक्ष्म। देखो हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, मैं एक बार दिखा दूं आपको, किसी तरह का कोई समस्या नहीं होगा। देखो ये हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है, आपको नोट्स भी हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, तो आपको समस्या नहीं होना चाहिए, चाहे मैं हिंदी में समझा दूं चाहे मैं इंग्लिश में समझा दूं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। तो हमें इकोनॉमिक्स के दो टाइप्स यहाँ पे दिखाई पड़ते हैं, एक माइक्रो दिखाई पड़ते हैं और एक मैक्रो दिखाई पड़ते हैं। माइक्रो मतलब होता है सूक्ष्म, सूक्ष्म दृष्टि, सूक्ष्म छोटा, नाम से ही पता चल रहा माइक्रो। और मैक्रो ठीक इसके क्या मतलब उल्टा, यानी कि सूक्ष्म, तो ये बड़े लेवल की बात हो जाएगी, यानी कि समष्टि और व्यष्टि, तो यहाँ पे व्यष्टि शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये जो व्यष्टि, ठीक है, तो ये जो इकोनॉमी है इसको थोड़ा समझते हैं कि क्या है माइक्रो और क्या है मैक्रो। यहाँ पे हर चीज लिखा हुआ है, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए माइक्रो इकोनॉमिक्स लिखा हुआ हर चीज है, मैं अपने तरीके से समझाता हूँ। माइक्रो इकोनॉमिक्स जो है व्यक्तिगत इंटरेस्ट पे बात करता है, व्यक्ति की चीज बात करता है। लेकिन जब मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात आएगी तो पूरे देश और पूरे अर्थव्यवस्था की बात करेगी। अगर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने लिखा भी है, ठीक है ना, एग्जाम्पल मैंने एक लिखा है अच्छे से, और भी एग्जाम्पल है कि ऐसे समझो कि पूरा जंगल है, पूरा एकदम भारत का पूरा जंगल है, या अमेज़न का जंगल है, या पूरे जंगल की बात हो गया तो वो हो गया मैक्रो इकोनॉमिक्स, कि पूरे जंगल की बात करता है कि जम्मू जंगल में किस प्रकार के पेड़ है, उसके टाइप्स क्या है, किस प्रकार से उसका इन्वायरमेंट बना है, है ना ये। लेकिन जब जंगल के अंदर घुस करके एक एक पेड़ के ऊपर बात करना शुरू कर दे तो वो माइक्रो इकोनॉमिक्स है। फिर से समझाऊं मैं इसको अच्छे तरह, खोपड़िया में जब तक अंदर ना घुस जाए तब तक आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा और मेरे कमेंट भी कीजिएगा कि समझ में आया कि नहीं। अच्छे से समझो। अगर मैं पूरे भारत की बात करूं, पूरे भारत की, ठीक है, अगर मैं पूरे भारत की बात करूं, पूरे भारत की बात करूं, और ये भारत का परिवार है, ये भारत का क्या है, परिवार है, इसमें कंपनी भी है, इसमें छोटे छोटे फर्म है, इंडिविजुअल है, और ये पूरा भारत है। तो जब पूरे भारत के इकोनॉमी की बात करते हैं तो ये माइक्रो है। ये क्या है, माइक्रो है, सॉरी सॉरी मैक्रो है, सॉरी मैक्रो है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मैक्रो। तो ये मैक्रो है बेटा, मैक्रो इकोनॉमी है, है ना, मैक्रो है। लेकिन जब पूरे भारत में हम ये बात करने लगे कि टाटा ने कैसा परफॉर्मेंस दिया, ठीक है, रिलायंस ने कैसा परफॉर्मेंस दिया, ठीक है, रामलाल के घर में कितना खर्चा होता है, रामलाल एक परिवार है, ठीक है। चलो आगे बढ़ता हूं मैं, इस पे देखिएगा एग्जाम्पल कितना बेहतरीन है और कैसे आपको समझ में आएगा, ठीक है। रामलाल के घर में कितना खर्चा होता है, ठीक है, रामफल जो है ना वो कितना रुपया का गाड़ी खरीद के लाया है, बात समझ में आ रहा है, ठीक है। या फिर ये समझ लीजिए कि संगीता जी जो है ना वो अपने किचन के लिए या अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए कितना सामान बाजार से खरीद के लाती हैं, बात समझ में आ रहा है। किसी भी मान के ये तो ये जब इस तरीके से हम बात करना शुरू करें कि रामफल, रामलाल, संगीता जी, टाटा, बहुत बड़ी कंपनी का भी एग्जाम दिए लेकिन वो भी माइक्रो के अंदर ही है, टाटा या रिलायंस किस तरीके से चीजों को एनालाइज करता है और उस पर जब हम बात करना शुरू करते हैं उस लेवल पे जाके, तो फिर बेटा ये जो है ना माइक्रो इकोनॉमिक्स का केस हो जाता है। किसका? माइक्रो इकोनॉमिक्स का। तो मैक्रो समझ में आ गया, पूरे देश की अर्थव्यवस्था कैसी है, दैट इज मैक्रो, और संगीता जी के अर्थव्यवस्था घर की कैसी है, दैट इज माइक्रो. बात को समझिएगा, ठीक है। या रिलायंस किस तरीके से अपने जियो को हैंडल कर रहा है या अपने पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज को हैंडल कर रहा है, तो that is micro not macro. चाहे वो कितनी बड़ी इंडस्ट्री क्यों नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। बात समझ में आ गया। तो माइक्रो मैक्रो आपको लगता है समझ में आ गया। अब इसको एग्जाम्पल से अगर हम समझे, देखिए एग्जाम्पल से समझाता हूं मैं, और ये तो हो गया आपके समझने के लिए, जो एग्जाम में एग्जाम्पल पूछेगा उसका, और एग्जाम तक आ गए। अगर हम बेरोजगारी की बात करते हैं और जब कोई मुद्दा ऐसे उठाता है कि भारत में बेरोजगारी का दर ऐसा है, अपने चरम पे है, गवर्नमेंट जॉब नहीं निकाल रही है, या कुछ इस तरीके के मुद्दा उठाने लगा है, तो यहां पर सब देखिएगा बेरोजगारी की बात हो रही है, भारत में बेरोजगारी की बात हो रही है, तो ये मैक्रो इकोनॉमिक्स है, पूरे भारत की बेरोजगारी की बात हो रही है। लेकिन जब बात होगी कि संगीता जी का एक लड़की है जो कि एमबीए कर चुकी है लेकिन वो बेरोजगार है, तो फिर यहां पे संगीता जी की लड़की माइक्रो इकोनॉमिक्स के अंतर्गत आ जाएंगी। लेकिन जब ऑन द होल बात करते हैं तो वो किसके लिए बात करते हैं, मैक्रो के लिए। यानी तो बेरोजगारी क्या होगा, मैक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है, क्योंकि कोई भी गवर्नमेंट, संगीता जी तो अपनी बेटी के लिए या अपने बेटे के लिए प्लानिंग कर सकती है कि इसको, इसके लिए हम क्या करें, लेकिन कोई भी गवर्नमेंट सिर्फ एक लड़की और एक लड़के के लिए प्लानिंग नहीं करेगा। वो जब प्लानिंग करेगा तो अपने देश में करोड़ों जो युवा है उसके लिए प्लानिंग करेगा और उसके आधार पे बेरोजगारी जैसे शब्दों को निकाल के लाएगा। तो वहां पे बेरोजगारी क्या हो गया, मैक्रो इकोनॉमिक्स। लेकिन जब संगीता जी के लड़की तक पहुंचते हैं तो कहां पर चले जाएंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स। ध्यान रखिएगा। फिर उसी तरीके से इन्फ्लेशन, अगर हम बात करते हैं महंगाई की, तो महंगाई किसी के घर की नहीं हो सकती है। मान के चलो कि हम गरीब हैं, तो अगर हमारे गरीब का मतलब पैसे से गरीब, देखो गरीब की बहुत अलग-अलग तरीके की परिभाषा है समाजशास्त्रों के द्वारा ऐसे, लेकिन नॉर्मली गरीब, चूंकि हमारे यहाँ पैसे की इतनी ज़्यादा प्रचलन है कि हर चीज़ को पैसे से तौल लेते हैं, तो चलो गरीब मान लें। तो पैसे से अगर मैं गरीब हूँ तो मेरे लिए एक रुपये किलो चावल भी खरीदना मुश्किल हो जाएगा। मतलब ऐसे समझो कि अगर बाजार में पाँच रुपए किलो चावल बिक रहा है और मेरे पास पाँच रुपया नहीं है तो फिर वो हमारे लिए मुश्किल है, तब तो मेरे लिए भी महंगा ही होगा। लेकिन जिसके जेब में सौ रुपया है उसके लिए पाँच रुपये किलो चावल खरीदना सस्ता है, आसान है। तो ये तो हो गया इंडिविजुअल लेवल पे, तो इसकी बात तो हम करेंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि हो सकता है गरीबी और अमीरी की खाई तो हर देश में है। पॉइंट है कि मिला जुला के, के महंगाई कैसा है, तो मिला जुला करके जब महंगाई की बात करते हैं तो पूरे देश के इकोनॉमी की महंगाई की बात करती है, जहां पे हर कोई उससे प्रभावित होता है। तो इन्फ्लेशन क्या है, मैक्रो इकोनॉमिक्स। अगर जीडीपी की बात करेंगे तो आपके घर की जीडीपी की बात नहीं होगी, ये होगी देश की जीडीपी की बात। तो ये क्या हो गया, मैक्रो इकोनॉमिक्स। हाँ, ये अलग बात है कि मैं समझाने के लिए आपको आपके घर तक पहुंच जाऊंगा, लेकिन आपको ब्रॉड पर्सपेक्टिव में, पर्सपेक्टिव में इसको देखना है।
कि अगर महंगाई बात हो रही है तो पूरे देश के लिए हो रही है, अगर बेरोजगारी बात हो रही है तो पूरे देश की बात हो रही है, जीडीपी की बात हो रही है तो पूरे देश की बात हो रही है, अगर ब्याज दरों की बढ़ने और घटने की बात हो रही है तो पूरे देश की बात हो रही है। तो this all are comes under macro economics. But when we talk about individualism, that is Reliance Tata, that is comes under micro economics. इसको अच्छे तरीके से अगर समझे कि अगर हम व्यक्तिगत बातों पे आ जाए तो फिर ये माइक्रो इकोनॉमिक्स है। जैसे एग्जाम्पल वहां पे लिखा हूं उसको भी समझा देता हूं। जैसे कंज्यूमर का या इंडिविजुअल इनकम का या सेविंग का या सप्लाई का या डिमांड का या फिर प्राइस का, है ना, ये क्या है, आ, क्या बोलते हैं, माइक्रो इकोनॉमिक्स। कैसे समझो, मान के चलो यहां पे मैं कोई एग्जांपल ले लेता हूं, सेविंग, ठीक है। मान के चलो हमारी सेविंग कितनी है, तो हमारी सेविंग दस रुपया है, तो ये माइक्रो इकोनॉमिक्स है, ठीक है, क्योंकि सेविंग छोटे छोटे परिवार का सेविंग करके एक बड़ा सेविंग बनता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। और सेविंग के लिए यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा कि सेविंग के लिए अगर गवर्नमेंट नीति बनाती है तो ये बिल्कुल इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से सेविंग करते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो ये सेविंग जो है ना माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात हो जाएगी, क्योंकि ये घर की बातें हैं, यानी ये आ, क्या बोलते हैं, यूनिट लेवल पे ये बातें होनी शुरू हो जाती है। और सेविंग को लेकर बात करें कि हमारे देश की जो इकोन एक, एक क्या बोलते हैं ट्रेडिशन है और माइंडसेट है, वो सेविंग की तरफ ज़्यादा है, ठीक है, मैक्सिमम अभी भी। लेकिन आज कल जो मैं देख रहा हूं, जैसा कि मैंने पहले एग्जांपल दिया कि लोग कमा रहे हैं बीस हज़ार और उनका खर्च पचास हज़ार के आसपास का है, तो कहीं ना कहीं माइंडसेट गड़बड़ हो रहा है। और ये गड़बड़ माइंडसेट हमें अमेरिका के महान मंदिर की तरफ एक बार कहीं लेकर ना चले जाए, क्योंकि लोगों का जो पूरा का स्टाइल है ना वो बदल रहा है, बड़ा तेज़ी से बदल रहा है, है ना, बहुत तेज़ी से उनके लाइफ स्टाइल्स बदल रहे हैं। उनको बड़ा अमीर दिखने का इतना ज़्यादा शौक है लोगों को कि मतलब वो ये ना समझते हैं कि हमारी आमदनी बीस हज़ार है तो हम क्यों वैसे महंगे चीज़ खरीदे जिसमें हमारे इनकम का बहुत बड़ा चीज़ वहाँ चला जाए। सेविंग करो ताकि आगे हमें आ, आ, हमारी इकॉनमी के लिए बेहतर होगा और हमारे परिवार के लिए भी बेहतर होगा। तो सेविंग बहुत ज़रूरी है। मैं तो यही कहूँगा कि जो हमारा परंपरा है उसी वजह से हमारे देश में अभी तक बहुत बड़ा मंदी नहीं आया है, लेकिन अगर हम अपने परंपरा से अलग हट गए तो ये बात याद रखिएगा कि हमारे देश में बहुत बड़ा मंदी आने में समय नहीं लगेगा, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। और मैं इस पर और भी बातें करता हुआ रहूंगा। चलिए, जैसे सप्लाई है, डिमांड है, ये सारे किसका है, माइक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है कि किसी बाजार में क्या सप्लाई है या किसी बाजार का क्या डिमांड है। तो बाजार क्या है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। किसी मान के चलो कि अब कोई एक ऐसा क्षेत्र है जहां पे कॉपी किताब का सप्लाई या उसका डिमांड बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पे मैक्सिमम लोग पढ़ने वाले हैं और वहाँ बाजार जो डेवलप हुआ है वो यूनिवर्सिटीज़ को लेके हुआ है, तो वहाँ पे कॉपी किताब का डिमांड ज़्यादा होगा और उसकी दुकानें भी ज़्यादा होंगी। सिंपल बात है, ठीक है। हाँ, इससे ड्राइव, अगर यूनिवर्सिटी वहाँ बन गया है, वहाँ पे एक मार्केट बन गया है, तो इससे ड्राइव, ड्राइव मतलब इस पे बेउत्पन्न एक नया तरीके का इकोनॉमी शुरू हो जाएगा जो कि यूनिवर्सिटी से रिलेटेड होगा। और वहाँ जब बच्चे पढ़ने जाएंगे तो किताब कॉपी के अलावा कपड़े भी उनको चाहिए होगा, उनको जूते चाहिए होगा, ठीक है, उनको फिर घड़ी चाहिए होगा, फिर उनको उनको वहाँ पे बाइक नहीं चाहिए, उनको वहाँ पे कार नहीं चाहिए, क्योंकि कार और बाइक तो कहीं से भी खरीद सकते हैं। बेसिक चीज़ें चाहिए, कपड़े चाहिए, जूते चाहिए, टूथब्रश चाहिए, रोज़ के सामान, खाने का सामान चाहिए, कॉपी किताब तो चाहिए चाहिए, पेन तो चाहिए ही चाहिए। तो वहां पर इसी तरीके का डेवलपमेंट होगा क्योंकि डिमांड वहां पर इसी तरीके का है। तो वहां पर अगर कोई जाकर के उस जगह पे अगर कोई जाकर के और आ, क्या बोलते हैं होंडा का शोरूम खरीदेगा तो मुश्किल से एक आध गाड़ी बिकेगा, कोई बड़ा बाप का बेटा होगा जो वहां पे खरीदेगा, तो एक ना बिकने वाला है, क्योंकि वहां पर डिमांड होंडा के शोरूम का नहीं है। तो होंडा वाला वहां खरीदे शोरूम लगाएगा नहीं, तो कहाँ शोरूम लगाएगा? इंडस्ट्री लेवल पे। अब हरियाणा में जाकर के मान के चलो, दिल्ली की बात करते हैं तो मुखर्जी नगर जहाँ दिल्ली यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी के आसपास वहाँ पे होंडा का शोरूम लगाएगा, उससे ज़्यादा उसका बिकेगा कहाँ जाकर के, जब हरियाणा के आसपास कहीं लगाएगा, क्योंकि यूनिवर्सिटी के एरिया में तो यूनिवर्सिटी के ज़रूरत की चीज़ें बिकेंगी। तो यूनिवर्सिटी के एरिया में जहाँ यूनिवर्सिटी है वहाँ पे आप शोरूम थोड़ी है, वहाँ पर मुझे नहीं लगता कि कोई शोरूम होगा, मुझे ऐसा यूनिवर्सिटीज़ के एरिया की बात कर रहा हूँ। अब उससे अलग तो और भी बहुत सारे जगह हैं जहाँ पे हो सकते हैं। तो पॉइंट समझने की कोशिश कीजिएगा इसको। तो इकोनॉमी कुछ इस तरीके से बंटवारा होता है, कुछ इस तरीके से इसको समझा जाता है। तो माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमिक्स मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। जब बात करेंगे सप्लाई का, डिमांड का, तो माइक्रो हो जाएगा, लेकिन जब बेरोजगारी और महंगाई की बात होगा तो वो मैक्रो होगा, याद रखिएगा। जब कंज्यूमर के बिहेवियर, अब ये भी बात कर लेते हैं, तो माइक्रो है, क्योंकि कंज्यूमर हम हैं, हमारी बिहेवियर की अध्ययन होगा तो वो माइक्रो है, क्योंकि हमारे इंडिविजुअल लेवल पे वो बिहेवियर की बात अब करना शुरू कर दिया है, ठीक है। तो ये भी माइक्रो, तो ध्यान रखिए, जब प्राइस ऑफ गुड्स की बात होगा तो ये माइक्रो है, किसी भी चीज के प्राइस की बात, कीमत, कीमत अपने आप में माइक्रो है, ठीक है। तो प्राइस जब आ जाएगा तो फिर वो माइक्रो है, तो ये बात भी ध्यान में आप रखिएगा, प्राइस ऑफ गुड्स। तो माइक्रो और मैक्रो इकोनॉमी हमको लगता है समझ में आ गया। मैंने आपको समझाया कि पूरा जंगल है, ये भी मैंने लिख भी दिया है। और जंगल की जब बात करते तो मैक्रो है, लेकिन जंगल में एक एक पेड़ को जब समझने लगते हैं और उसकी कैरेक्टरिस्टिक पे बात करना शुरू कर देते हैं तो फिर वो माइक्रो इकोनॉमिक्स है, यानी आपके घर तक पहुंच जाए तो वो माइक्रो है, और देश में ऊपर ऊपर ही बात करें तो मैक्रो है। चलिए ठीक है, यही बात हमने यहाँ पे तब से बात कर रहे थे। अब हम बात करते हैं इकोनॉमी के अगले कुछ दूसरे सेगमेंट के बारे में, यानी टाइप्स ऑफ इकोनॉमी, किस किस प्रकार के इकोनॉमी होते हैं। तो जब टाइप्स ऑफ इकोनॉमी और किस किस प्रकार की इकोनॉमी की बात हम करते हैं तो वहाँ पे हमें तीन चार टाइप्स मुख्य बड़ा इंपॉर्टेंटली हमें दिखाई पड़ता है, मुख्य रूप से तीन टाइप्स तो बहुत मुख्य रूप से दिखाई पड़ते हैं। एक होता है हमारा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, दूसरा होता है हमारा जिसको कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी भी बोलते हैं, दूसरा होता है हमारा मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी कि मिक्स्ड इकोनॉमी। हालांकि ये तीसरा है, दूसरे में हम रखेंगे समाजवादी अर्थव्यवस्था यानी सोशलिस्ट इकोनॉमी, तीसरे में रखेंगे हम मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी मिक्स्ड इकोनॉमी। तो ये तीन प्रकार की इकोनॉमी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंटली हम लोग इसके बारे में समझते हैं, जानते भी हैं। लेकिन एक चौथी इकोनॉमी भी है जो कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जो पहले हुआ करता था, आज के डेट में तो ये एग्जिस्ट नहीं करता है, ये इसका एग्जिस्टेंस नहीं है। वो है बंद अर्थव्यवस्था यानी क्लोज्ड इकोनॉमी, ठीक है, यानी कि लेन देन ना हो तो वो बंद अर्थव्यवस्था है। तो ये कभी हुआ करता था, लेकिन अब ऐसी अर्थव्यवस्था नहीं हो सकती है, ऐसा प्रैक्टिस भी नहीं हो सकता है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन के इस दौर में कोई ना कोई किसी न किसी तरीके से जुड़ा हुआ है और फिर एक दुनिया से वो जुड़ जाता है किसी न किसी तरीके से। तो मिक्स्ड सॉरी क्लोज्ड इकोनॉमी को आ, बहुत जगहों पे आप देखेंगे कि वहाँ पे इकोनॉमी के प्रकार में नहीं रखते, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन पूछ जाता है तो मैं यहाँ पे उसमें रखा हूँ और मैं आपको बताऊँगा भी उसके बारे में। तो इकोनॉमी के प्रकार में शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी। कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी को मैं स्पेशली कहता हूँ निर्दयी इकोनॉमी, मतलब जहाँ पे कोई दया नहीं है, कोई दिल में आ, आ, भाव नहीं है, और वो इकोनॉमी कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है। जहाँ सब कुछ प्रॉफिट है, जहाँ सब कुछ पैसा है, ये कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है। जहाँ हर चीज़ पैसा है, ये कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है, याद रखिएगा अच्छे तरीके से। तो जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट जो फीचर है, जो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है वो है प्रॉफिट। और ये शायद मैंने आपके नोट्स में लिखा है तो मैं देख लूँगा, लिखा हुआ होगा, ठीक है। इसका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है प्रॉफिट कमाना, सबसे इंपॉर्टेंट, चाहे कैसे प्रॉफिट आए ये अलग बात है। तो प्रॉफिट कमाना यानी लाभ कमाना जो है ना, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है, ये बात याद रखिएगा। अब इसके लिए वो किसी भी हद तक गुजर जाते हैं। आप जान रहे हैं कि लोग हॉस्पिटल में जाते हैं और झूठ साँच बोल करके पता नहीं कितने सारे पैसे बना लेते हैं, किडनी तक बेच देता है, पता नहीं क्या क्या होता है। पैसे कमाने के लिए कितना गिरेगा इंसान, मेरे को समझ में नहीं आता है, कहाँ तक जाएगा लोग, ये समझ में मेरे को नहीं आता है। चलिए ठीक है, देखते हैं कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के बारे में। एक लेसेस फेयर का सिद्धांत है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है, लेसेस फेयर का सिद्धांत, लेसेस फेयर, ठीक है। एक इटली के इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स थे जिनका नाम था सेरा, है ना, जिनका नाम क्या था, सेरा। इन्होंने ये सिद्धांत दिया था लेसेस फेयर का। इसका मतलब क्या होता है लेसेस फेयर का सिद्धांत?
बड़े गौर से समझिएगा, बहुत अच्छे तरीके से, मैं बड़ा आसान तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं तेज़ी से बोल रहा हूँ तो इसके पीछे कारण ये है कि हमें चीज़ों को वाइंड अप भी करना है, ठीक है ना। आप आप बैलगाड़ी पे चढ़ करके और रॉकेट से आप तुलना नहीं कर सकते, और आज का जो युग है वो बिल्कुल रॉकेट का युग है, ठीक है ना। तो बैलगाड़ी पे चल करके हम चीज़ों को नहीं आ, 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 पकड़ सकते हैं। तो आपको कम से कम आ, कम से कम मोटर बाइक पे चढ़ना होगा, और मैं कम से कम उस स्पीड से तो मैं चलूँ, ठीक है। चलिए, तो हम लोग बात कर रहे हैं, एक बार ध्यान रखिएगा किसके बारे में, लेसेस फेयर के बारे में। ये होता क्या है, लेसेस फेयर का सिद्धांत क्या कहलाता है? तो दरअसल लेसेस फेयर का सिद्धांत ये कहता है कि बाजार में गवर्नमेंट हस्तक्षेप ना करे, यानी कि अहस्तक्षेप की नीति होता है लेसेस फेयर। दूसरे अर्थों में कहे तो बाजार ये कहती है अपने सरकार से, यानी कि नियंत्रक से, कि तुम नियंत्रण ना करो, बाजार को डिमांड और सप्लाई के नियंत्रण में रहने दो। मतलब डिमांड जैसा होगा, सप्लाई जो कि होगा उसके हिसाब से कीमत तय होगी और इसी हिसाब से बाजार को चलने दो। ये होता है लेसेस फेयर का सिद्धांत, जिसमें गवर्नमेंट अहस्तक्षेप अहस्तक्षेप की नीति अपनाती है, इंटरफरेंस गवर्नमेंट का नहीं होता है या बिल्कुल लीस्ट होता है। जैसे अमेरिका, जैसे जर्मनी, ब्रिटेन, जैसे हमारा और भी कंट्रीज़ का नाम ले सकते हैं जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी को बहुत अच्छा से फॉलो करते हैं। और पूरे दुनिया में आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ा कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का एग्जाम्पल कौन है? यूएसए है, आपको पता है सबसे बड़ा। और ये जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है ये एडम स्मिथ के वेल्थ ऑफ नेशन का ही योगदान है, याद रखिएगा, एडम स्मिथ के वेल्थ ऑफ नेशन का ही योगदान है कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी। चलो ठीक है, तो जब लेसेस फेयर मैंने आपको समझाया कि लेसेस फेयर का सिद्धांत क्या कहता है, तो जब मैंने आपको बताया कि लेसेस फेयर का सिद्धांत ये कहता है कि बाजार में सरकार हस्तक्षेप ना करे, तो इसका मतलब है कि बाजार में जो सामान की कीमत होगी वो बाजार के डिमांड और सप्लाई पर निर्भर करेगा, पॉइंट। दूसरा, गवर्नमेंट हस्तक्षेप नहीं करेगा, दूसरा। तीसरा, इसका मतलब है कि गवर्नमेंट का जो बाजार में इन्वॉल्वमेंट होगा एक सामान बेचने और खरीदने के रूप में, वो कम होगा, क्योंकि अगर गवर्नमेंट मार्केट में आ गया तो इसका मतलब है कि फिर गवर्नमेंट आ गया ना तो उसका नियंत्रण तो एक तरीके का हो जाएगा। तो गवर्नमेंट मार्केट में नहीं आएगा, यानी कि गवर्नमेंट का काम प्रोडक्ट बेचना नहीं होगा, तो प्राइवेट बॉडी यानी कि जो प्राइवेट संस्थाएं हैं वो इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगी, प्राइवेट संस्थाएं। चौथा, ठीक है, समझ में आना ना। तो ये जो कैरेक्टर मैंने आपको बताया, ये जो लक्षण मैंने आपको बताया, ये सारे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के लक्षण हैं जो मैंने आपको बताया। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के लक्षण में क्या होगा? लाभ कमाना, बाजार में अहस्तक्षेप की नीति, कीमत डिमांड और सप्लाई के अनुसार यानी बाजार के अनुसार तय होगी। प्राइवेट जो कंपनी होगी उसका बाजार में दबदबा होगा। ये सारे पॉइंट्स होंगे कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का, और यही होता भी है। और एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो इसी के नजरिया बना करके ऑप्शन देखेंगे, क्योंकि जरूरी नहीं है कि जो मैं लिखूं उसी हिसाब से ऑप्शन हो। हाँ, जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं उसका मतलब वही निकलेगा, और आप ऑप्शन पढ़ेंगे तो वो मतलब आपको समझ में आ जाएगा। और मतलब ये है कि बाजार जो है ना वो बिल्कुल निर्दयी है, जहां पैसा सब कुछ है, बस। अब इस सोच के साथ आप जाएंगे तो आपके कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का आपका एक क्वेश्चन बन जाएगा। अब बोलेंगे कि इसी एक लाइन से बिल्कुल बन जाएगा, लेकिन बस डिपेंड ये करता है कि उस लाइन को आप इन्फर कैसे कर सकते हैं, उसको किस तरीके से आप व्याख्यायित कर सकते हैं ऑप्शन को देख करके, ठीक है। तो जरा मैं देखता हूं कि मैंने क्या लिखा है और उसके हिसाब से फिर मैं एक बार बात करता हूं। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो लेसेस फेयर के सिद्धांत के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया, ठीक है, लेसेस फेयर के सिद्धांत के बारे में, ठीक है ना। चलिए, वस्तु की कीमत कौन तय करेगी? बाजार तय करेगी, क्योंकि सरकार तो यहां है नहीं, ठीक है। उद्देश्य क्या होगा? प्रॉफिट कमाना, लाभ कमाना सबसे बड़ा उद्देश्य होगा, सिंपल। तो लाभ कौन कमाएगा? जो प्राइवेट होगा वो लाभ कमाएगा। अरे सरकारी कंपनी लाभ क्या कमाएगी, हम बात करेंगे सरकारी कंपनियों के बारे में भी। तो लाभ कमाएगा तो निजी क्षेत्र का योगदान बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। इस का सबसे अच्छा एग्जाम्पल कौन सा है? यूएसए इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है। और इसका शुरुआत कैसे हुआ था? एडम स्मिथ की वेल्थ ऑफ नेशन से उत्पन्न ये थ्योरी माना जाता है, ठीक है। चलिए, और इसे बाजार अर्थव्यवस्था भी कहते हैं, बाजार अर्थव्यवस्था, ध्यान रखिएगा, नाम ही है बाजार। बाजार का मतलब जानते हैं? बाजार का मतलब होता है कि एक ऐसा स्थान, एक ऐसा सोच, एक ऐसी व्यवस्था जिसके अंतर्गत क्रेता और विक्रेता दोनों के बीच में इंटरैक्ट हो, यही बाजार होता है। चाहे क्रेता सर्विसेज का हो, चाहे विक्रेता गुड्स का हो, चाहे क्रेता मतलब सर्विसेज का खरीद बिक्री हो या गुड्स की खरीद बिक्री हो, किसी भी चीज़ की खरीद बिक्री हो, वो बाजार कहलाएगा, ठीक है। वो क्या कहलाएगा? बाजार कहलाएगा, जहाँ पे क्रेता और विक्रेता के बीच में कांटेक्ट होता है। चाहे फोन पे बाजार, आप जानते हैं टेलीकॉलिंग, फोन से बाजार हो जाता है, आपको मालूम है, इंटरनेट से बाजार हो रहा है, और फिजिकल मार्केट भी है जहाँ पे गुड्स मिलते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था मुझे लगता है समझ में आ गया, जहां जिसके पास पैसा, पूंजी का मतलब पैसा, जिसके पास पैसा उसी का बाजार है ना। चलिए, और आप जानते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, हॉस्पिटल में चले जाओ, तुम्हारे पास पैसा नहीं है, डेड बॉडी नहीं देते हैं, कहते हैं नहीं देंगे, पैसा दो तब देंगे। ये ये कहानी, मतलब आपने पिछले कोरोना में देखा कि किस तरीके से कहानी हुई थी सेकेंड वेव में, और थर्ड वेव में भी आप देख ही रहे होंगे। तो बड़ा बहुत विचित्र हाल है, आपको ये समझना होगा, बहुत विचित्र हाल है। चलिए ठीक है, सोशलिस्ट इकोनॉमी यानी कि समाजवादी अर्थव्यवस्था के बारे में हम लोग बात करते हैं। सोशलिस्ट इकोनॉमी, नाम से समझ में आ रहा होगा, मैंने आपको समझा देता हूं, फिर जो लिखा हुआ उसके बारे में पढ़ करके आपको बताऊंगा, अगर कुछ छूटेगा तो उसको समझाऊंगा। ध्यान से समझ लीजिए। समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है, मैं बड़ा बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। फिर से मैं एक बार अटक जाता हूं। देखिए, समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या होगा, नाम से समझ में आ रहा होगा। ये दरअसल एक तरीके का कंट्रोल्ड अर्थव्यवस्था है, कंट्रोल्ड इकोनॉमी है, जहां पे गवर्नमेंट का कंट्रोल है। गवर्नमेंट का कंट्रोल है। क्यों गवर्नमेंट का कंट्रोल है? इसलिए क्योंकि गवर्नमेंट यहां पे वेलफेयर चाहती है, कल्याण चाहती है। किसकी कल्याण? जनता का। तो कहीं ना कहीं समाजवादी अर्थव्यवस्था वेलफेयर इकोनॉमी भी कहलाती है। वेलफेयर इकोनॉमी, मैंने ये बात लिखा होगा लेकिन यहां पे मैं फिर से लिखता हूं। क्या चाहती है? वेलफेयर चाहती है, वेलफेयर इकोनॉमी। और अगर वेलफेयर चाहती है तो ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के रेगुलेशन में ये इकोनॉमी होगी। जहां पे प्राइवेट बॉडी से, प्राइवेट बॉडी तो मुश्किल रहेगा क्योंकि फिर मिश्रित आ जाते हैं। जहां पे गवर्नमेंट के जो इंस्टीट्यूशन है वो मार्केट में या वो इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा, जहां पे गवर्नमेंट का ही इंस्टीट्यूशन हो, ठीक है। और कीमत गवर्नमेंट तय करेगी कि क्या कीमत होना चाहिए, और जो खरीदार है उसके नजरिए से, यानी कि जो खरीदार है आपका जो जनता है वो किस चीज का मांग कर रही है, यानी डिमांड कर रही है, उसी के हिसाब से सप्लाई होगा और उसी के हिसाब से प्रोडक्शन भी होगा। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में ये बात नहीं थी। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में डिमांड सप्लाई था, लेकिन कभी-कभी वहां क्या होता है कि सप्लाई करके उसका डिमांड क्रिएट करना की करते हैं, जैसा कि आज हो रहा है। एग्जाम्पल, पहले से स्कूटी पूरे देश में मौजूद है और इलेक्ट्रिक स्कूटी भी, सब तरह की स्कूटी मौजूद है। ओला आया और मार्केट में सप्लाई किया और ऐड करके फीचर्स के बारे में रंग बिरंग की बात बता करके डिमांड क्रिएट कर लिया। और ओला की स्कूटी आप जानते हैं कि पूरे दुनिया में इतनी तेजी से कोई स्कूटी नहीं बिकी थी जितना ओला की स्कूटी बिकी, जबकि एक लाख में एक स्कूटी बिक रहा है। ध्यान रखने की बात यहां पर यह है कि वहां पे आप सप्लाई क्रिएट करके और डिमांड सप्लाई करके डिमांड क्रिएट कर सकते हैं, और ऐसा हो रहा है अपने देश में, बहुत ज़्यादा हो रहा है। मोबाइल फ़ोन बहुत है, लेकिन लोग नए नए मोबाइल लाते हैं, सप्लाई कर देते हैं और फिर उसके ऊपर डिमांड क्रिएट करते हैं, ठीक है। ऐसा आज आज के डेट में यही हो रहा है जो मैं बोल रहा हूँ, सप्लाई दे करके और डिमांड क्रिएट करना, ऐड के द्वारा या किसी भी तरीके से प्रभावशाली लोगों से उसका ऐड करवा लिए। सचिन तेंदुलकर ऐड कर रहे हैं, धोनी ऐड कर रहे हैं, विराट कोहली ऐड कर रहे हैं, ये प्रभावशाली लोग हैं, इसके प्रभाव में आकर के लोग आप परचेजिंग कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या होगा कि जनता जो डिमांड करेगी वही सप्लाई होगा और उसी का प्रोडक्शन भी होगा। सबसे बड़ी बात यह है इस सोशलिस्ट इकोनॉमी में। और गवर्नमेंट सब कुछ होगा, गवर्नमेंट का बड़ा पकड़ रहेगा बाजार पे, गवर्नमेंट जो तय करेगी उसी हिसाब से बाजार चलना है, गवर्नमेंट जो रेट तय करेगी उसी हिसाब से बाजार में बिकना है। गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि हमारे देश के जनता का वेलफेयर हो, देश के जनता के पास इतनी रिसोर्सेज नहीं है कि उसे हम खुला छोड़ दे, जाओ जैसे मर्जी वैसे खरीद बिक्री करो, जनता भूखे मर जाएगी, प्यासे मर जाएगी, डॉक्टरी इलाज नहीं हो पाएगा, दुनिया भर की कहानी।
तो अगर कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में अगर हम लोग एग्जांपल अगर अमेरिका का दिए तो यहाँ पे सोशलिस्ट इकोनॉमी को शुरू करने वाले थे यूएसएसआर, ठीक है ना, यानी उस समय सोवियत संघ कहा जाता था इनको, सोवियत संघ, जो आज रसिया के रूप में है, सोलह भागों में टूट करके आज रसिया के रूप में है। तो इन्होंने सोशलिस्ट इकोनॉमी को शुरू किया था, जहां पे गवर्नमेंट का बड़ा ही दबदबा था इस इकोनॉमी में। धीरे धीरे आप जानते हैं कि ये भी कैपिटलिस्टिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, है ना, पूरा दुनिया धीरे धीरे कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी की तरफ आगे बढ़ रही है, ये बात भी मुझे भी पता है। हाँ, हम कैपिटलिस्टिक से ज़्यादा ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं मिश्रित अर्थव्यवस्था की तरफ दुनिया बढ़ रही है, क्योंकि जिस तरीके से खाई भी बढ़ती जा रही है, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के कारण खाई बढ़ती जा रही है, तो गवर्नमेंट भी इंटरफेयर करना शुरू कर दिया है। तो दोनों बातें, कैपिटलिस्टिक और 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 दूसरा मिश्रित, लेकिन सोशलिस्ट इकोनॉमी का यहाँ योगदान अभी क्लिष्ट होते जा रहा है। इसका एग्जाम्पल हम दे सकते हैं आज के डेट में। अगर सोशलिस्ट इकोनॉमी का एग्जाम्पल हमें देना है तो हम नॉर्थ कोरिया की बात कर सकते हैं, साउथ कोरिया नहीं बेटा, नॉर्थ कोरिया की बात कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे राजा है और राजा वहां जो चाहता है वही होता है। वहां तो ये होता है, वो जो गोलू सा राजा है, है ना, वो जैसा बाल कटवाता है वैसा बाल आप कटवा लीजिए, जैसा उसकी बीबी बाल कटवाता है वैसा लड़कियां बाल कटवा ले, ठीक है। वहां पे कहेगा दस दिन तक चुप रहना है तो दस दिन तक चुप रहो, कुछ ना बोलो, कोई बोलेगा तो फिर उसके साथ क्या होगा। तो वहाँ का राजा थोड़ा सा सनकी अलग होता है, वो थोड़ा सा अलग लेवल का, हमको लगता है कि वो पागलों की श्रेणी में नहीं आता, उससे ऊपर वाले श्रेणी में है। खैर चलिए, तो नॉर्थ कोरिया को हम कह सकते हैं कि आज के डेट में इतना कंट्रोल्ड इकोनॉमी है जिसका कोई हिसाब नहीं है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल्ड इकोनॉमी है हम कह सकते हैं। लेकिन शुरुआत किसने किया था? यूएसएसआर ने, है ना। चलिए, जब प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1917 में रूस की क्रांति होती है, उसके बाद से इस इकोनॉमी को हम बहुत तेजी से देखते हैं शुरू हो जाते हैं। चलिए ठीक है, 1917 के रूस की क्रांति, अब शायद एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे। अब देखते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था में यहाँ पे क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो कार्ल, हाँ, कार्ल मार्क्स की दास कैपिटल से उत्पन्न सिद्धांत है, वो था आ, क्या बोलते हैं, एडम स्मिथ के वेल्थ ऑफ नेशन से, यह है कार्ल मार्क्स के दास कैपिटल से, ठीक है। यहाँ वस्तुओं की कीमत कौन तय करती है? सरकार तय करती है यहाँ पे वस्तुओं की कीमत। मुख्य उद्देश्य क्या होता है? नागरिकों का कल्याण, यानी कि वेलफेयर मुख्य उद्देश्य होता है, ये बात हमने बताया। बाजार पे नियंत्रण किसका द्वारा होता है? सरकार का नियंत्रण होता है। और उद्योग किस प्रकार का होगा? सरकारी उद्योग होगा, यानी सार्वजनिक क्षेत्र का उद्योग का प्रभुत्व होता है, ठीक है। पहला देश कौन था? यूएसएसआर था, ये भी बात हमने आपको बताया, ठीक है। इसे कौन सी अर्थव्यवस्था कहते हैं? तो इसे राज्य अर्थव्यवस्था, नियंत्रित अर्थव्यवस्था या केंद्रीय नियोजित अर्थव्यवस्था भी कहा जाता है। एग्जाम्पल हमने यूएसएसआर का दिया शुरू किया है और ये हमारे भारत में भी दिखाई पड़ता है।
ये हमारे भारत में भी दिखाई पड़ता है, लेकिन भारत में बहुत कम दिखाई पड़ता है, ठीक है। यानी कि एक ही लेवल पे भारत में कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी भी दिखाई पड़ता है एक लेवल पे, तो इस वजह से भारत दोनों अर्थव्यवस्था का उदाहरण बन जाता है और मिश्रित अर्थव्यवस्था हो जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे बता दें, अगर कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी की बात करें भारत में, तो भारत में हम देखते हैं कि हमारे पास, ठीक है, स्कूल के बिल्कुल एक चेन है, डीपीएस मान लो, दिल्ली पब्लिक स्कूल है, बिल्कुल प्राइवेट स्कूल है, दिल्ली पब्लिक स्कूल है, और हमारे पास उसके साथ साथ सरकारी भी स्कूल है, गवर्नमेंट का स्कूल है। तो जिसके पास पैसा है वो गवर्नमेंट स्कूल में जाएगा, जाएगा ही, सॉरी डीपीएस में जाएगा, और जिसका पास पैसा नहीं है वो गवर्नमेंट में जाएगा। अब आप बोलेंगे कि सर पैसे वाला गवर्नमेंट में जाता है, बिना पैसे वाला ही गवर्नमेंट में जाता है, तो नहीं, लेकिन मैक्सिमम आबादी यानी गवर्नमेंट स्कूल में अगर बच्चों को हम देखेंगे तो इसमें हम बता देते हैं, दिल्ली अपवाद है छोड़ दीजिए, तो 90% आबादी जो होता है ना वो वैसे लोगों का है जिनका आमदनी कम है। 10% ही ठीक ठाक आमदनी वाले लोग गवर्नमेंट स्कूल में जाते हैं, वो भी किस कारण से, उस स्कूल का बहुत बड़ा नाम होगा इस कारण से, अदरवाइज प्राइवेट स्कूल ही लोग प्रीफर कर रहे हैं, ये बात आप समझ लीजिए, ठीक है। चलिए, तो समाजवादी अर्थव्यवस्था मुझे लगता है समझ में आ गया, वेलफेयर इकोनॉमी है जहां पे सरकारें जो है ना सब कुछ तय करती हैं। अब चलते हैं थोड़ा सा अर्थव्यवस्था के अगले प्रकार के ऊपर में, जिससे कि हमारा देश रिलेशन है, और यहाँ पे हम बहुत सारे एग्जाम्पल से इसको समझाएंगे, और पीछे के जो दो अर्थव्यवस्था मैंने पढ़ाया उसको ले बार बार ला करके यहाँ पे रखेंगे। इससे क्या होगा कि इस अर्थव्यवस्था में पीछे के दोनों अर्थव्यवस्था का रिवीजन हो जाएगा, और एकदम पक्के तरीके से आप जो है ना बिना रिवीजन किए खड़ा होकर के कहीं भी बोल सकते हैं इकोनॉमी के बारे में, बिना रिवीजन किए। बस अगर आपका दिमाग खुला हुआ है और खुले दिमाग से चीज़ों को समझे, रट्टा मारने से, किताब पढ़ने से नहीं होगा। इकोनॉमी किताब पढ़ने रट्टा मारने से नहीं होता है, उसको तो बस समझते कितना है इकोनॉमी को, घर से कितना समझते हैं, समाज से कितना समझते हैं, हो क्या रहा है देश से, उससे कितना समझते हैं, इससे इकोनॉमी समझ में आता है। चलिए ठीक है, मिक्स्ड इकोनॉमी या मिश्रित अर्थव्यवस्था, इसके बारे में सबसे पहले बता दें, इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल हमारा इंडिया है, हमारा भारत, हमारा प्यारा भारत, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इकबाल ने लिखा था, ये इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। और इसके एग्जाम्पल में हम आपको इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो हम क्या देखते हैं कि इस अर्थव्यवस्था में प्राइवेट बॉडी भी मौजूद है और गवर्नमेंट के इकाई भी मौजूद है। यानी कि इस अवस्था में, इस अर्थव्यवस्था में हम देखते हैं कि पूंजीवादी कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं और समाजवादी कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं। यानी कि दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स जिस अर्थव्यवस्था में पाया जाए उस वो अर्थव्यवस्था कौन होगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था होगा। बड़ा सिंपल तरीके से समझिए, और एग्जाम्पल एक नहीं, हम तो सौ एग्जाम्पल दे सकते हैं। आपके पास टाइम है क्या सुनने के लिए? दो चार को सुना देता हूं। अगर मेरे पास यानी हमारे पास अर्थव्यवस्था की बात करें तो अगर हमारे पास स्कूल की बात कर लेते हैं, अगर डीपीएस जैसे स्कूल है तो हमारे पास गवर्नमेंट जैसे भी स्कूल है। और दिल्ली गवर्नमेंट की बात करें तो उन्होंने तो स्कूलिंग को लेकर के ऐसी क्रांति लाए है कि वहाँ पे सरकारी स्कूल के जो गवर्नमेंट सॉरी प्राइवेट स्कूल के अच्छे अच्छे बच्चे हैं वो गवर्नमेंट स्कूल में जाकर के अपना नामांकन करा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे एजुकेशन स्टैंडर्ड को बहुत अप कर दिया है दिल्ली गवर्नमेंट ने, और इसके लिए सैल्यूट है अरविंद केजरीवाल को। मैं बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड बातें कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए हॉस्पिटल की बात करें तो हमारे पास प्राइवेट हॉस्पिटल बहुत सारे हैं, आपको पता है बहुत सारे हॉस्पिटल हैं। जमशेदपुर में टीएमएच है जो कि टाटा मेडिकल हॉस्पिटल है, जो कि बहुत बड़ी हॉस्पिटल है, या फिर आप पूरे भारत में आप जानते हैं अपोलो का पूरा एक चेन चल रहा है, तो वो है हमारे पास में। और भी बहुत सारे हैं। तो हमारे पास में एम्स जैसे भी हॉस्पिटल हैं, आपको पता है, ठीक है, एम्स जैसे भी हॉस्पिटल है जो सरकारी हॉस्पिटल है। हमारे पास आरएमएल जो दिल्ली में राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है, जो बहुत बड़ा हॉस्पिटल है। दस पाँच रुपया का आप पर्ची कटवाइए और उस डॉक्टर से दिखाएंगे जिस डॉक्टर से दिखाने के लिए आपको पाँच हज़ार रुपया फी देना पड़ेगा। इतना बड़ा बड़ा डॉक्टर वहाँ पे बैठते हैं आरएमएल और एम्स में, याद रखिएगा। तो हमारे पास राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है, आरएमएल जैसे हॉस्पिटल है। हर देश के हर राज्य में, हर राज्य के हर डिस्ट्रिक्ट में, हर छोटे शहर में गवर्नमेंट की हॉस्पिटल है जहाँ पे गवर्नमेंट के डॉक्टर आपका इलाज करते हैं, ये आपको पता है, है ना, ऐसा है ना। तो हमारे पास वो भी है। तो हमारे पास महंगे हॉस्पिटल भी है जहाँ पे लोग समझते हैं कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में अच्छे से इलाज नहीं होगा। हाँ ठीक है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में थोड़ी सी चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं, लेकिन हमारे पास गवर्नमेंट दिया तो है ना। हाँ, अगर गवर्नमेंट उसको अच्छे से इंप्लीमेंट ना कर पाए तो वो गवर्नमेंट की कमजोरी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम इकोनॉमी को कहते हैं कि हमारे यहाँ ऐसे इकोनॉमी नहीं है। हम कहने के लिए तो कहेंगे कि हमारे पास इकोनॉमी के दोनों प्रकार है, लेकिन गवर्नमेंट वहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो उसी तरीके से हर चीज़ है। जैसे और एग्जाम्पल बताते हैं, बाजार से बाजार से आप सामान खरीद के लगते हैं चावल पचास रुपये किलो। अरे आजकल तो पचास रुपये किलो साधारण चावल होने लगा, पता नहीं क्या हो गया है, कितना महंगाई लेके जाएगा, सरकार कुछ करे। चावल पचास रुपये किलो आप खरीद के लाते हैं, आप लाते हैं क्योंकि आपके जेबी में पचास रुपया है, लेकिन जिसके पास नहीं है उसको आप जानते हैं कि राशन के दुकान से, जिसको बोलते हैं ना सार्वजनिक वितरण केंद्र, PDS system, public distribution system, जो भारत भारत सरकार चलाती है, वहां से शायद दो रुपये इनको चावल मिल जाता है पर केजी, मिल रहा है ना दो रुपये चावल पर केजी। तो गवर्नमेंट वो लोग जिनके पास पैसा नहीं है वो मर जाए क्या? कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के हिसाब से तो मर जाएगा क्योंकि पैसा नहीं है। तो गवर्नमेंट किस काम का? तो गवर्नमेंट इस काम का कि उसको हम खाना खिलाएंगे, दो रुपये किलो चावल देंगे, और जिसके पास पैसा वो बाजार जाए खरीद के लाए। और गवर्नमेंट उसी तरीके से कार्ड भी बनाती है कि भाई बीपीएल कार्ड, एपीएल कार्ड, ऐसा करके गवर्नमेंट करती है। तो अब देखो, अब आप इस नीति में खामी निकालेंगे तो हम अपने सब्जेक्ट से अलग चले जाएंगे, फिर ये खामियों की नीतियां की बात अलग हो जाएगी, उसको अलग तरीके से, या इकोनॉमी के अंदर में मौजूद समस्याएं हैं। लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं इकोनॉमी का, और इकोनॉमी में गवर्नमेंट क्या कर रही है उसके ऊपर में, इकोनॉमी की समस्या के ऊपर बात करने के लिए फिर अलग से पूरी की पूरी बात हो जाएगी, ठीक है। तो ये है ना मौजूद है, तो इसका मतलब हम मिश्रित अर्थव्यवस्था में चल रहे हैं, ठीक है ना। अगर आपके पास आ, आ, जाने के लिए बाइक है, बाइक है, बाइक से जा रहे हैं, किसी के पास कार है, कार से जा रहा है, है ना। हमारे पास ट्रेन भी है, ट्रेन से जाते हैं, है ना। किसी के पास पैसा है, ट्रक से सामान जाता है, लोडिंग अनलोडिंग हो करके, ट्रेन से भी सामान लोडिंग अनलोडिंग होके जाता है। तो ये व्यवस्थाएं हमारे देश में है जहाँ पे कम्युनिकेशन के सिस्टम चीप हो। अब जैसे देखो बीएसएनएल हमारा बिकने के कगार पे है या शायद बिक गया, बिकने के कगार पे है, लेकिन भारत में जो एयरटेल और जियो है ये मुख्य रूप से दो हमें प्रोवाइडर दिखाई पड़ रहे हैं इंटरनेट के या जो भी टेलीकॉम सर्विसेज हैं उसमें। और हमारा जो वोडाफोन आइडिया वो कमज़ोर हो गया है और जो बीएसएनएल है वो लगभग लगभग ख़त्म सा है। अब अगर ये बीएसएनएल बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, वोडाफोन आइडिया भी अब चूंकि वो भी तो सरकारी नहीं प्राइवेट ही है, वो भी कमज़ोर हो जाए, तो फिर हमारे पास यही दो विकल्प बनेगा। तो ये जो चाहेगा वो वसूल करेगा और आपको पता है कि वो वसूल कर रहा है। मन ही मन आप समझ रहे होंगे कि किस तरीके से एयरटेल और जियो ने पूरे बाज़ार को किस तरीके से किए हुए हैं। चौबीस दिन बीस दिन का उनका महीना होता है, इक्कीस दिन का उनका महीना होता है, जो मर्जी वो कर रहे हैं। महीना चौबीस दिन का होता है, सरकार का महीना तीस दिन इकतीस दिन का, तुम्हारा महीना चौबीस दिन का, ये कैसा महीना है? बात समझ में आ रहा है ना? तो जब प्राइवेटाइजेशन होता है तो ऐसी ऐसी हालत दिखाई पड़ता है। तो जब प्राइवेटाइजेशन हर चीज़ का सॉल्यूशन नहीं है, जब तक प्राइवेट संस्थाओं के सामने में गवर्नमेंट का एक विकल्प नहीं आएगा तब तक प्रा, तो प्राइवेट जो है ना अपना मनमानी करना शुरू हो जाएगा और फिर वो राजा महाराजा और सामंतों वाला युग हो जाएगा, जो मर्जी उतना में बेचेंगे, खरीदना है खरीदो। जैसे कि ट्रेन में चढ़ने के बाद जैसे मर्जी वैसे बेचता है अपना सामान, ठीक है ना। ये बात आप समझने की कोशिश कीजिएगा। तो प्राइवेट प्राइवेट लोग भी तभी तक आपको सस्ते दामों पे चीज़ें मुहैया करा रहा है जब तक कि सरकारी उसके विकल्प मौजूद है। जिस दिन ये सारे विकल्प समाप्त हो जाएंगे उस दिन रेट देखना, और ये होके रहेगा जिस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, इंप्लीमेंटेशन जिस तरीके से चल रहा है। तो मिक्स्ड इकोनॉमी मुझे लगता है समझ में आ रहा है, जहाँ पे दोनों तरीके की बातें हो, ठीक है। भारत इसका उदाहरण है। वस्तुओं की कीमत बाजार के साथ साथ सरकार द्वारा भी नियंत्रित होती है और आपको मालूम है, ठीक है। बाजार के अनुसार उत्पादन किया जाता है, सरकार कल्याणकारी योजनाएं चलाती हैं। और आपको पता है कि अपने देश में कितने सारे कल्याणकारी योजना चल रही है, बहुत सारे कल्याणकारी योजना। वस्तु की कीमत के ऊपर थोड़ा सा बात कर लेते हैं, आपको समझ में अच्छे तरीके से आ जाएगा, नहीं तो फिर आपको लगेगा कि सर कीमत कैसे सरकार नियंत्रित करती है। देखो बीच में आपने सुना था कि बहुत ज़्यादा रेट बढ़ गया था आपके टमाटर का और बहुत ज़्यादा रेट बढ़ गया था प्याज का। तो गवर्नमेंट ने क्या किया था कि अपने जो आउटलेट्स हैं दूध वगैरह का या फिर जो गवर्नमेंट का आउटलेट्स हैं छोटी छोटी चीज़ों का, वहाँ पे टमाटर और प्याज को बेचना शुरू कर दिए थे। ये बात आपने ज़रूर सुना होगा, और वो कम रेट पे था। तो अगर ये चीज़ है तो ये कहीं ना कहीं रेट को इन्फ्लुएंस करने की बात है, और लोग वहाँ आएंगे तो ऑटोमेटिक बाज़ार में रेट कम होगा। तो <clears throat> मिक्स्ड इकोनॉमी हमने कहा था कि किस तरीके से सरकार कीमत जो है ना तय करती है, किस तरीके से कीमत में परिवर्तन लाती है समय के साथ। अगर कभी कीमत किसी चीज़ का बढ़ गया, जैसे अगर प्याज की कीमत बढ़ गई, जैसा कि हमने आपको बताया था कि अगर प्याज की कीमत बढ़ गई तो गवर्नमेंट अपने आउटलेट्स पे प्याज जो है ना सस्ते प्याज बेचना शुरू कर देती है, और इसका परिणाम क्या निकलता है कि प्याज या फिर निर्यात रोक देती है। तो इसका परिणाम क्या होता है कि मार्केट में प्याज कम होने लगते हैं, यानी कि उसकी कीमत कम होने लगती है। इसी तरीके से अगर किसी दवाई की कीमत बहुत ज़्यादा है तो गवर्नमेंट ने जेनेरिक दवाई को लेकर के पूरा का पूरा एक नीति बनाया हुआ है, और जेनेरिक दवाई आप जानते हैं कि उसी कंपोजिशन का होता है, लेकिन ओरिजिनल दवाई से क्या होता है, जो मूल रूप से है उससे बहुत ज़्यादा सस्ता होता है, चार पाँच सात आठ गुना सस्ता होता है। तो ये ये भी एक नीति है। तो गवर्नमेंट इस तरीके से कीमतों पे उतार चढ़ाव करती है, गवर्नमेंट नीति बना सकती है अलग से पार्लियामेंट में। तो ये सारी चीज़ें हमें मिश्रित अर्थव्यवस्था में दिखाई पड़ती हैं, जहां जरूरत पड़ने पे गवर्नमेंट भी इंटरफेयर करती है, ठीक है ना, जहां जरूरत पड़ने पे गवर्नमेंट भी क्या करती है, इंटरफेयर करती है। जैसे कुछ गवर्नमेंट अभी जैसे आप देखो, एक और एग्जांपल देता हूँ, बाजार में इलेक्ट्रिक व्हीकल की बातें चल रही है, तो गवर्नमेंट वहाँ पे देख रहे हैं कि कुछ ना कुछ कोई ना कोई गवर्नमेंट अपने अपने तरीके से सब्सिडी दे रही है कि चलो हम रोड टैक्स छोड़ दे रहे हैं या फिर चलो हम कुछ और टैक्स छोड़ दे रहे हैं। इससे क्या होगा कि बाजार मार्केट में कम से कम सस्ता, अगर थोड़ा सा भी सस्ता मिले प्रोडक्ट जो कि इन्वायरमेंट के लिए बेहतर हो तो फिर ठीक है। तो गवर्नमेंट यहाँ पे कीमतों को अलग अलग नीतियों से क्या करती है, प्रभावित करती है। तो ये मिक्स्ड इकोनॉमी है, ध्यान रखिएगा, ये मिक्स्ड इकोनॉमी। और एक जो क्लोज्ड इकोनॉमी है, इसका सिंपल पॉइंट है, एग्जाम में भी सिंपल तरीके से पूछा है, और इसका सिंपल पॉइंट है कि कोई भी आ, क्या नहीं होगा, कोई भी आयात और निर्यात नहीं होगा। ये एक सिंपल है, इसको आप समझिएगा। चलिए, तो यहाँ पर हम लोगों ने इकोनॉमी के बारे में बात कर लिया, यानी कि अलग अलग तरीके इकोनॉमी में। अब चलते हैं थोड़ा सा Sectors of Economy, जरा सेक्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करते हैं कि इकोनॉमी में क्या क्या सेक्टर है। तो जब सेक्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि तीन तरीके के सेक्टर हैं, यहाँ पे दिखाई दे रहा है तीनों सेक्टर, तीनों के बारे में हम बात कर लेते हैं। पहला सेक्टर है प्राथमिक, यानी कि प्राइमरी सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत क्या आता है, तो देखो प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत आता है एग्रीकल्चर और उससे जुड़े हुए सारे इंडस्ट्रीज, ठीक है ना, एग्रीकल्चर और एसोसिएट इंडस्ट्री जो है ना, चाहे मधुमक्खी पालन हो, चाहे रेशम कीट पालन हो, चाहे रेशम का उत्पादन हो, चाहे वो हथकरघा हो, कुछ भी हो, चाहे गन्ना का उत्पादन हो, तो या कृषि, गन्ना तो कृषि के अंतर्गत ही आ गया, ठीक है। ये सारे क्या होते हैं, सारे प्राथमिक के अंतर्गत आते हैं, प्राथमिक सेक्टर के अंतर्गत। ध्यान रखिएगा, खनन भी प्राथमिक के अंतर्गत आता है। तो खनिज, खनन, यहाँ पे मैं खनन लिख देता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है और बच्चे इसको सेकेंडरी मार के आए हैं, सेकेंडरी। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि प्राथमिक क्षेत्र को अगर समझना है बहुत अच्छे से तो उसका एक ही पॉइंट है कि प्राकृतिक अवस्था में पाए जाने वाले प्रोडक्ट, प्राकृतिक अवस्था में पाए जाने वाले प्रोडक्ट जो होंगे वो प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत आएंगे, प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत। जैसे कि कोयला, कोयला प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत है, ठीक है ना। लेकिन खनन करने में आयरन और फाइंस बनाते हैं, तो आयरन और यहां पे लिख देता हूं मैं, ठीक है, मिटाक में लिखता हूं, ठीक है, आयरन ओर ये प्राइमरी सेक्टर है, लेकिन इस आयरन ओर से अगर स्टील बन गया तो ये सेकेंडरी सेक्टर है, ठीक है। तो ये क्या है, सेकेंडरी सेक्टर, सेकेंडरी, और ये क्या है, आयरन ओर प्राइमरी सेक्टर है। तो मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर में अंतर को बड़ा तरीके से आप डिवाइड करेंगे, ठीक है ना। जैसे कि अगर कपास का उत्पादन हुआ, कपास, ठीक है, कॉटन, कपास, कपास का उत्पादन हुआ तो ये प्राइमरी सेक्टर है। लेकिन कपास से अगर कपड़ा बन गया, यानी कि टेक्सटाइल में हो गया, तो ये टेक्सटाइल जो है ना, टेक्सटाइल, ये सेकेंडरी सेक्टर है, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा चीजों को, बड़े तरीके से दोनों को बाइफर्केट करेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो प्राथमिक क्षेत्र कृषि क्षेत्र है और इसके अंदर कृषि, वानिकी है ना, जो वन वगैरह है, मत्स्य पालन, ईंधन खनिज वगैरह प्राइमरी सेक्टर के अंतर्गत आता है, समझ गए। सेकेंडरी सेक्टर माध्यमिक नहीं बेटा, सेकेंडरी, जिसको द्वितीयक क्षेत्र भी बोलते हैं, माध्यमिक नहीं बेटा, द्वितीयक। यहाँ पे थोड़ा सा ट्रांसलेशन का प्रॉब्लम है तो इसको थोड़ा सा एक बार संभालिएगा, इसको द्वितीयक क्षेत्र बोलते हैं, द्वितीयक, ठीक है, द्वितीयक क्षेत्र। तो द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत इसे औद्योगिक क्षेत्र भी बोलते हैं, इंडस्ट्रियल भी बोलते हैं। और इसके अंतर्गत क्या आता है, सभी विनिर्माण वस्तुएं इसके अंतर्गत आते हैं। जैसे कि कपास से कपड़े का निर्माण होगा, धागा निर्माण करके, जैसे आयरन ओर से स्टील का निर्माण होगा, ठीक है, स्टील से फिर जहाज बन जाए, स्टील से फिर रेलवे बन जाए, रेलवे की पटरी बन जाए, आपका घर बन जाए, बात समझ में आ रहा है। तो ये सारे क्या है, सेकेंडरी है, ये सारे क्या है, सेकेंडरी सेक्टर की, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग की बात अगर आ गया तो ये सेकेंडरी सेक्टर है, याद रखिएगा इस पॉइंट को, सेकेंडरी सेक्टर है। तो और सेकेंड जैसे बिजली, स्टील, कपड़ा आदि सब क्या है, सेकेंडरी सेक्टर है। चलिए आगे टर्सरी सेक्टर की बात करते हैं तो इसे सर्विस क्षेत्र कहते हैं, सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, सर्विस क्षेत्र या सेवा क्षेत्र बोलते हैं टर्सरी सेक्टर को, सर्विस क्षेत्र या सेवा क्षेत्र। इसके अंतर्गत क्या जितने भी सेवाएं हैं, डॉक्टर है, इंजीनियर, <clears throat> रेलवे है, बैंकिंग है, एजुकेशन है, कम्युनिकेशन है, सारे इसके अंतर्गत आते हैं। जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं तो ये सेवा है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। डॉक्टर आपको अगर क्योर कर रहे हैं तो वो एक सेवा है। तो ये सारे क्या है, सेकेंडरी टर्सरी सेक्टर है। और इसको समझाने के लिए मेरे पास एक बड़ा सिंपल सा पॉइंट है, वो ये है कि आप हर चीज़ के लिए पैसा पे करते हैं, मालूम है, और उसके बाद आपको रिटर्न में कुछ मिलता है, ये बात भी आपको मालूम है। तो जब आप पैसा पे करते हैं और उसके रिटर्न में कुछ मिलता है फिजिकली, फिजिकली तो वो प्राइमरी सेक्टर हो सकता है या मैक, मैक्स पॉसिबिलिटी है कि वो सेकेंडरी सेक्टर होगा, मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है।
कि पैसा पे करके अगर कुछ पाते हैं तो, लेकिन पैसा पे किए और कुछ पाए नहीं तो वो टर्सरी सेक्टर है, मतलब फिजिकली कुछ नहीं पाए। एग्जाम्पल, हमने पैसा पे किया और हमको एक स्थान से दूसरे स्थान पे ऑटो वाला पहुंचा दिया, हमको क्या मिला? मिला तो फिजिकली कुछ नहीं, ऑटो मिल गया क्या? ऑटो तो नहीं मिलेगा। तो हमने पैसा पे क्या किया वो एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए, तो वो क्या है? कम्युनिकेशन है। रेलवे पटना से और दिल्ली पहुंचा देती है, या पूरे भारत में कहीं भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। कुछ पाना, अब आप बोलेंगे जैसे बिजली का एग्जाम्पल मैं बताता हूं तो लोग कहते हैं कि बिजली तो पाते नहीं है, तो बिजली पाते हैं बेटा, वो पाते हैं, अगर नहीं विश्वास है तो एक बार छू के देखो कैसा झटका लगता है। तो बिजली पाते हैं तो उसको सेकेंडरी सेक्टर में रखा गया है, ठीक है ना, उसको क्या रखा गया है? सेकेंडरी सेक्टर में रखा गया है। पानी बंद बोतल सेकेंडरी सेक्टर में है, लेकिन पानी जो नदी का है वो प्राइमरी सेक्टर, वहां से अगर पानी का उपयोग करते हैं तो वो फ्री है या फिर वो नेचुरल है। तो जो नेचुरल तरीके से प्राप्त हो, एकदम नेचर से सीधे सीधे जो दिखाई पड़े वो प्राइमरी सेक्टर है, और उसमें कुछ परिवर्तन कर दे तो सेकेंडरी सेक्टर है, और टर्सरी सेक्टर जिसमें फिजिकली हमें कुछ ना दिखाई पड़े वो टर्सरी सेक्टर है। समझ में आ गया ना। और इन सेक्टर्स का योगदान अगर आप देखें तो ये मैंने जो डेटा लिया है ये लिया है आपके इकोनॉमी सर्वे से, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि नए वाले बजट से। और उस इकोनॉमी सर्वे या नए वाले बजट में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान 18.8 प्रतिशत है, एग्रीकल्चर सेक्टर का योगदान आपके इकोनॉमी में, ठीक है ना। सेकेंडरी सेक्टर जिसको माध्यमिक क्षेत्र नहीं बोल सकते, सेकेंडरी सेक्टर द्वितीय क्षेत्र जिसको बोलते हैं, उसका योगदान 28.2 प्रतिशत है, ठीक है। और टर्सरी सेक्टर तृतीय क्षेत्र, इसका योगदान तिरपन परसेंट है। थोड़ा सा टर्सरी सेक्टर का योगदान कम हुआ है कोरोना वोरोना को लेकर के, ठीक है, इसका योगदान कम हो गया मालूम है मुझे, फिफ्टी फाइव तक पहुंच गया था, लेकिन हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आगे फिर हम आगे बढ़ जाएंगे जब देश की इकोनॉमी अच्छे से चलने लगेगी तो। तो ध्यान रखिएगा ये योगदान है आपके अलग अलग क्षेत्रों का, और यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन मिल जाते हैं कि सबसे ज़्यादा योगदान कौन से सेक्टर का है हमारी इकोनॉमी में, तो टर्सरी सेक्टर का योगदान है हमारी इकोनॉमी में। किस सेक्टर को सेवा सेवा क्षेत्र कहते हैं, तो टर्सरी सेक्टर को ही सेवा क्षेत्र कहते हैं, ठीक है ना, ध्यान में रखिएगा। इंडस्ट्रियल सेक्टर किस सेक्टर को कहते हैं, तो द्वितीय क्षेत्र या सेकेंडरी सेक्टर को इन इंडस्ट्रियल क्षेत्र भी या इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहते हैं, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। तो ये इकोनॉमी के अलग अलग सेक्टर है, मुख्य रूप से तीन सेक्टर को पढ़ाया जाता है इकोनॉमी में, लेकिन दो और सेक्टर के बारे में हम बात कर लेंगे जो टर्सरी सेक्टर का ही सब सेक्टर है, it is a sub sector of tertiary sector, उसके बारे में बात कर लेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंटली आप इसके ऊपर ध्यान रखिएगा। प्राइमरी सेक्टर एग्रीकल्चर और उससे जुड़े हुए, सेकेंडरी सेक्टर अगर एग्रीकल्चर के किसी चीज में परिवर्तन हो गया तो, और टर्सरी सेक्टर का मतलब होता है जो सेवा क्षेत्र, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। चलिए आगे बढ़े।
अब आगे बढ़ते हैं तो हमें दो सेक्टर और दिखाई दे रहा है जो कि आपको सामने में दिखाई पड़ रहा होगा। एक है क्वाटर्नरी सेक्टर और एक है क्विनरी सेक्टर। तो ये जो क्वाटर्नरी सेक्टर है इसको नॉलेज सेक्टर भी बोलते हैं, नॉलेज सेक्टर, ज्ञान सेक्टर। और जो क्विनरी सेक्टर है ये इसको डिसीजन मेकिंग सेक्टर बोलते हैं। वैसे लोग जो इस सेक्टर में काम करते हैं, जैसे आपके, आप अगर कहीं काम कर रहे हैं तो आपके बॉस, ये आप कह सकते हैं कि इस सेक्टर के अंतर्गत है। यानी कि नॉर्मली एक वैसा माइंडसेट जो कि डिसीजन मेकिंग में इन्फ्लुएंस डालता है वो क्विनरी सेक्टर है। हायर लेवल की जो बातें होती है, यहाँ पे लिखा मैंने, सभी गतिविधियां जहां शीर्ष निर्णय लिए जाते हैं इसके अंतर्गत आती है। इसे किसी अर्थव्यवस्था के सामाजिक आर्थिक प्रदर्शन के पीछे का दिमाग, ये दिमाग है, दिमाग कहा जाता है। जैसे कि सरकार या निजी कॉरपोरेट क्षेत्र में निर्णय निर्माता, जो बॉस जिसको आप बोल देते हैं या मालिक जिसको कंपनी का बोलते हैं, तो these are comes quinary sector. और क्वाटरनरी सेक्टर में क्या आते हैं, इसको नॉलेज क्षेत्र कहते हैं, जिसमें हम आप सब आ जाते हैं, ठीक है। टर्सरी सेक्टर के दो उपभाग हैं, टर्सरी सेक्टर के, ये और ये, है ना। अब सेवा तो हम भी कर रहे हैं और हमसे ऊपर जो कोई बॉस है वो भी सेवा क्षेत्र में ही है, लेकिन वो हमसे ऊपर है, वो डिसीजन मेकिंग में है, तो वो क्विनरी होगा और हम क्वाटरनरी हो जाए, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं ना? चलो, दिक्कत हो तो कमेंट करना। आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करते हैं अगला सेगमेंट के ऊपर में, और अगला सेगमेंट हमारा इकोनॉमी का है, वह है ग्रोथ और डेवलपमेंट। इसमें अंतर क्या होता है वो जरा एक बार देखना है कि what is the difference between growth यानी वृद्धि और विकास। वृद्धि और विकास में क्या अंतर है ये हमें आगे देखना है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिए। देखिए, वृद्धि और विकास की बात करते हैं। जब हम किसी देश के इकोनॉमी को, किसी देश के इकोनॉमी को किसी डेटा से मेजर कर ले, डेटा से मेजर, ठीक है, तो वो वृद्धि कहलाती है, ग्रोथ कहलाती है, ग्रोथ कहलाती है। मान के चलो ये जीडीपी है और ये ईयरली है, मान के चलो ये 1950 है, 1900, ठीक है, मैं इसको थोड़ा अच्छे से कर देता हूं इसलिए ताकि आपको दिखाई पड़े, ठीक है ना, आपको दिखाई पड़े इसलिए मैं इसको थोड़ा अच्छे से कर देता हूं। ये 1950 है, ये 1970 है और ये 1990 है और आगे चल कर के ये 2000 है, ठीक है। और इस तरीके से हमारे देश की इकोनॉमी है। तो जब इस तरीके की बात करते हैं तो हम ग्रोथ की बात करते हैं कि ये ग्रोथ हो रहा है, वृद्धि हो रहा है, यानी कि ये सिंगल डायमेंशनल है, ठीक है, एक आयाम का है, एक आयाम का, जिसमें हम सिर्फ ग्रोथ को मापते हैं कि भैया दो परसेंट का ग्रोथ हुआ, पाँच परसेंट का ग्रोथ हुआ, आठ परसेंट का ग्रोथ हुआ, तो ये ग्रोथ है किसी भी देश का, किसी भी घर का, किसी भी इंसान का। ये ग्रोथ की बात, इंसान का ग्रोथ तो नहीं हो सकता है, किसी भी आ, परिवार का, किसी क्षेत्र का, किसी समाज का, देश का ग्रोथ है। वन डायमेंशनल है, एक एक बीमीय है, इसका एक ही तरीका है कि भैया मापो कितना परसेंट है ये। लेकिन जब आप डेवलपमेंट की बात करते हैं, विकास की बात करते हैं, तो वो मल्टी डायमेंशनल है, बहुआयामी है, ठीक है, मल्टी डायमेंशनल, बहुआयामी। जैसे एग्जांपल बताते हैं, ये तो ग्रोथ हो गया। अगर डेवलपमेंट लिख दे, यहां पे मैं डेवलपमेंट लिख दूं, डेवलपमेंट, तो डेवलपमेंट में क्या हमको दिखाई पड़ेगा कि उस देश का एजुकेशन सिस्टम कैसा है, ठीक है, उस देश के इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, उस देश का पोवर्टी रेट क्या है, ठीक है, उस देश का जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, जीवन प्रत्याशा है, जीवन यानी कि कितना दिन तक जिएगा वो कैसा है, ठीक है, उस देश में जो इन्फेंट मोर्टेलिटी है यानी कि बच्चों की मृत्यु दर है वो कैसा है, या बच्चों का विकास हम लिख सकते हैं, बच्चों का विकास कैसा है, उस देश में महिलाओं को लेकर के क्या भेदभाव है या क्या है, महिलाओं की समानता की बात हो रही है कि नहीं हो रही है, समानता की बात हो रही है कि नहीं हो रही है, या उसके लिए गवर्नमेंट क्या नीति बना के रखी हुई है, वृद्ध यानी कि ओल्ड एज को लेकर के क्या रेगुलेशन बना के रखा हुआ है गवर्नमेंट ने। जब इन सारी बातों में, और इसी में इसी में हम ग्रोथ को भी जोड़ लेते हैं, या वृद्धि क्या है उस देश की, ग्रोथ वृद्धि क्या है उस देश की। तो जब हम किस कहीं किसी देश में हम इन मापक पे उस देश को मापना शुरू करते हैं तो हम कहते हैं कि वहां डेवलपमेंट है। हम क्या कहते हैं, वहां डेवलपमेंट है, ठीक है। इसमें पर कैपिटा इनकम आप लिख सकते हैं, लेकिन पॉइंट को यहां पर थोड़ा सा इसी में हम समझाते हैं कैसे। देखिए, ग्रोथ का मतलब है कि हो सकता है कि हमारे जीडीपी का ग्रोथ 8% से बढ़े, 8% पर एनम। अगर हमारे जीडीपी का ग्रोथ ऑन एन एवरेज 8% के हिसाब से बढ़ रहा हो या 8% हटा देते हैं, हम अपने देश की जीडीपी जब से देश आज़ाद हुआ है तब से हम मिला लेते हैं कि 3% के ऑन एन एवरेज से बढ़ा है, 3%, मात्र 3% लेते हैं, तो क्या देश में इसी 3% के हिसाब से विकास भी हुआ है क्या? ये देखने की कोशिश करेंगे क्या हुआ है। मतलब क्या एजुकेशन हमारा उस लेवल पे सुधरा है जिस लेवल पे हमारी इकोनॉमी की बात हो रही है? क्या अच्छे अच्छे यूनिवर्सिटीज बनाए गए हैं? क्या अच्छे अच्छे स्कूलें खोले गए हैं? क्या अच्छे अच्छे स्कूलों में क्या नामांकन का दर हमारे देश में अच्छा है? क्या लिटरेसी रेट हमारे देश का बढ़िया है? ये है क्या? क्या हमारे देश का इंफ्रास्ट्रक्चर पुल बढ़िया है, पुलिया बढ़िया है, जहां से रेलवे जाएगी वो पुल अच्छे से बना है, जहां पे रोड सड़क निकलेगा उस पुल का निर्माण हुआ है, क्या हॉस्पिटल का निर्माण हुआ है, क्या ये ये सारे क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या पंचायत भवन का निर्माण हुआ है?
बात समझ में आ रहा है कि नहीं? ये इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या इसमें डेवलपमेंट हुआ है? क्या अच्छे से सड़क बनाई गई है? तो हम रोड लिख देते हैं, हालांकि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत आ जाता है बेटा, तो इसमें हमको अलग से बात नहीं करना होगा, ठीक है। उसके बाद क्या हमारे देश में गरीबी उसी अनुपात में कम हुआ है जिस अनुपात में हमारा ग्रोथ हुआ है? अगर तीन परसेंट के अनुपात में, यहाँ पे मैं कलर थोड़ा चेंज कर लूँ, अगर तीन परसेंट के अनुपात में हमारे देश का ग्रोथ हुआ है तो क्या तीन परसेंट के अनुपात में हमारे देश में पॉवर्टी कम हुई है? अगर उस हिसाब से कम होता हर साल तीन परसेंट तो आज हमारे देश में पॉवर्टी ही खत्म हो जाती। अगर 50 परसेंट या 70 परसेंट भी हमारे देश में पॉवर्टी था तो देश को आज़ाद हुए 70 साल हो गए, हर साल तीन परसेंट के एवरेज से पॉवर्टी को कम करो, यानी कि हर साल 100 में से तीन लोगों को निकालो, 70 साल में अपने आप देखो तीन तीन निकालते चलो तो फिर 70 साल में कितने लोग बाहर निकल के आते हैं, समझ में आ रहा है ना? तो 100 में तीन की बात कर रहे हैं तो जितनी आबादी उसका तीन परसेंट निकालना शुरू करो। पॉइंट यहां पर क्या उस हिसाब से पॉवर्टी कम हुई है? क्या आपके जीवन प्रत्याशा यानी कि कितने दिन तक आप जीवन जीने की अपने देश में काउंट किया जाता है उसमें सुधार हुआ है, क्या वो बेहतर है? जैसे जापान की बात करें तो वहां पे 90 प्लस है जीवन प्रत्याशा, यानी कि एक लोग जो पैदा होगा उसके जीवन जीने का जो अनुमान लगाया जा सकता है 90 है अनुमान, मर तो कभी भी कोई सकता है। भारत में वो 70 के आसपास है, तो जापान से हम बीस साल बीस साल कम है, या दूसरे तीसरे देशों का भी एग्जाम्पल हम ले सकते हैं यहाँ पे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, क्या <clears throat> हमारे यहाँ बच्चों का डेवलपमेंट उस तरीके से हो रहा है जिस तरीके से हमारे यहाँ वृद्धि हो रही है? तो क्या महिलाओं को लेकर के क्या रू, रूल्स या किस तरीके की प्रैक्टिसेस हमारे देश में अभी भी मौजूद है, आप सबको पता है। तो क्या इस सारे लेवल पे एक देश खड़ा उतरता है, और अगर उतरता है तो अप टू व्हाट एक्सटेंट, किस तक, किस समय तक, यानी कहां तक ठहरता है? तो अगर उस तरीके से देखें तो उसको हम डेवलपमेंट बोलते हैं। लेकिन अगर तो ये मल्टी डायमेंशनल, देखो कितने डायमेंशन हम यहाँ बना दिए हैं। लेकिन जब हम ग्रोथ की बात करते हैं तो सिंगल डायमेंशनल है, जीडीपी नेशनल इनकम नाप लो हो गया, पर कैपिटा इनकम नाप लो हो गया देश का ग्रोथ। अरे देश का ग्रोथ अनिल धीरूभाई अंबानी की के पास संपत्ति जो है ना इतना है कि भारत का 50 करोड़ आबादी के बराबर का संपत्ति है, तो इसका तो वृद्धि हुआ, बाकी के 50 करोड़ जो भूखे मर रहा है उसका क्या कहानी होगा? बात समझ में आ रहा है? तो वृद्धि और आ, आ, क्या बोलते हैं विकास में अंतर है, डेवलपमेंट और ग्रोथ में अंतर है, इसको समझिएगा, ठीक है। हमारा डेवलप क्या बोलते हैं वृद्धि हो सकता है, ग्रोथ हो सकता है पर्सनली पैसे कमा करके या किसी भी तरीके से वो हो सकता है, लेकिन इसका मतलब जरूरी नहीं है कि मेरा अगर ग्रोथ हो तो मेरे कारण मेरे परिवार में मेरे कुटुंब जिसको रिलेटिव बोलते हैं सबका ग्रोथ हो जाए। तो अगर सबका हो गया मेरे कारण तो वो डेवलपमेंट हो जाएगा, क्योंकि सबके नहीं हो पाएगा। मैं इंडिविजुअल अपने लिए काम कर रहा हूँ, उसके लिए मैं पैसे कमा रहा हूँ, अपने फैमिली पे खर्च करूंगा, रिलेटिव पे उतना ही खर्च कर पाएंगे जितना कि हमारा क्षमता है, ये बात भी आप जानते हैं। तो फिर उनका तो नहीं होगा ना हमारे हिसाब से विकास।
समझ रहे हैं ना इस बात को। तो धीरू भाई अंबानी का तो हो गया, टाटा का तो हो गया, अडानी का तो हो गया, ठीक है, अंबानी का हो रहा है, बात समझ में आ रहा है ना, रुइया का हो रहा है, अजीम प्रेम जी का हो रहा है, हालांकि अजीम प्रेम जी बहुत, उनके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे हम, ठीक है, अजीम प्रेम जी का हो रहा है, टीसीएस का हो रहा है, रिक्शा वाला का कब होगा, सब्जी वाला का कब होगा, इसका कौन जानेगा, इसके बारे में कौन तरीका निकालेगा, ठीक है। तो ये जब सोचना शुरू करते हैं, रोड कौन बनाएगा, बड़े बड़े बिल्डिंगें कैसे बनेंगी, बाजार जो इस तरीके से तितर बितर है एक जगह इकट्ठा होकर के उसको मुहैया कौन कराएगा, तो ये सारे चीज, सड़क कौन बनाएगा, हॉस्पिटल कौन बनाएगा। तो यहाँ पे वृद्धि और विकास को यहाँ पे हम तरीके से समझने की कोशिश किए हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत सारे एग्जाम्पल से, उसके बाद भी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो फिर कैसे समझ में आएगा, बहुत एग्जाम्पल दिया मैंने, ठीक है, है ना, समझ में आ रहा है ना। चलिए, तो वृद्धि और विकास, वृद्धि एक आयामी है और विकास बहुआयामी है। वृद्धि को मापने का अब अगला सेगमेंट में आते हैं। वृद्धि को मापने का, जैसे मैंने जीडीपी कहा, यानी कि राष्ट्रीय आय या प्रति व्यक्ति आय अगर हम कर दे तो वृद्धि को माप सकते हैं, per capita income, national income वगैरह, जैसा कि आप जानते हैं कि जीडीपी में इतना बढ़ोतरी हुआ तो वृद्धि हो गया। लेकिन जब हम आर्थिक विकास की मापने की बात आती है तो आर्थिक विकास के मापने के लिए मानव विकास सूचकांक, हैप्पीनेस रिपोर्ट जैसे कुछ सूचकांक है, इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है। पॉइंट यहाँ पर यह है कि हाँ, ये सब सूचकांक हैं, गरीबी, भूखमरी जैसे सूचकांक हैं जो कि विकास को, किसी देश के डेवलपमेंट को मापने के लिए है, लेकिन ज़्यादातर ध्यान लोगों को जीडीपी पे होता है। और जब जीडीपी में इंक्रीज होता है तो चिल्ला चिल्ला के अखबार वाले, टीवी चैनल वाले, न्यूज वाले, नेता, जिसकी सरकार है, देखो हमारे समय में कितना वृद्धि हुआ, और उसको वृद्धि नहीं बोलेंगे, कितना विकास हुआ। अरे इसका विकास अगर विकास हो गया होता तो सबका विकास होता। लेकिन हाँ, एक बात ये भी सच है जिसको हम यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे और उसको हम थोड़ा सा मिटा करके एक्सेप्टेंस आपके सामने में रखते हैं। वो एक्सेप्टेंस ये है कि अगर वृद्धि हो रही है इकोनॉमी का तो कहीं ना कहीं विकास को बढ़ावा देती है, वृद्धि कहीं ना कहीं विकास को, तो ये एक दूसरे का पूरक है, यानी कि डायरेक्टली एक दूसरे से, है ना, डायरेक्ट प्रोपोर्शनेट में है, है ना। कैसे देखो, अगर आपके पास पैसा होगा तो ऑटोमेटिक आपका हेल्थ ठीक हो जाएगा, ऑटोमेटिक, क्योंकि आप अच्छे खाना खाने लगेंगे, आप अच्छा पानी पीने लगेंगे, आपका इन्वायरमेंट अच्छा हो जाएगा, आप अच्छे स्कूल में पढ़ेंगे तो आपके बच्चे भी अच्छी स्कूलिंग हो पाएगा, तो ये सब कुछ अच्छा हो जाएगा अगर आपके पास पैसा होगा तो, है ना, जिसको आप जीडीपी में मापते हैं, पर कैपिटा इनकम में मापते हैं, नेशनल इनकम के रूप में बात करते हैं। तो कहीं ना कहीं वृद्धि विकास को लेकर के आती है और वृद्धि के बिना विकास संभव नहीं है, ये बात भी हम जानते हैं। लेकिन सिर्फ वृद्धि ही हो और विकास पे ध्यान न दिया जाए तो ये गड़बड़ी है। तो विकास जरूर यहाँ पे वृद्धि पे ध्यान देने वाली बात है, लेकिन विकास के बिना वृद्धि भी मुश्किल हो जाएगी। कैसे बताते हैं, आप पैसा कमाएं और सब पैसा को बैंक में रखते चले जाएं तो आपका बच्चा को एजुकेशन पे खर्च नहीं करें, आपके बच्चे के मेंटल जो अपब्रिंगिंग है उसके ऊपर खर्च ना करे, खाना खूब खिला रहे हैं, कपड़ा पहना रहे हैं और उसको एजुकेशन का कोई वास्ता नहीं है, उसको पढ़ाई लिखाई से कोई वास्ता नहीं है, तो फिर उसका डेवलपमेंट नहीं हुआ। उसका ग्रोथ तो हो गया, शरीर तो बढ़ गया, मोटा हो गया, ताज़ा हो गया, अच्छे कपड़े पहन लिए, लेकिन उसका डेवलपमेंट नहीं हुआ, क्योंकि मानव का डेवलपमेंट जब तक मस्तिष्क का डेवलपमेंट नहीं होगा तो नहीं होगा। तो अगर डेवलपमेंट नहीं होगा तो वो आगे चल करके आपके सारे पैसे खत्म कर देंगे, क्योंकि उसके पास समझ ही नहीं है कि हमको किस तरीके से इसका यूज करना है। तो ध्यान रखिएगा, विकास उतनी ही जरूरी है जितनी वृद्धि। ये बात जरूर मैं मानता हूं कि वृद्धि जो है ना विकास को लेके आती है, लेकिन वो तभी आती है जब नीति बनाने वाला ऊपर में बैठा हुआ बंदा विकास का सही मतलब समझे। लालू प्रसाद यादव जी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि अच्छा सड़क अगर हम बना देंगे, आज से 25-30 साल पहले, कि अच्छा सड़क अगर आप बना देंगे तो पुलिस जल्दी आ जाएगी। मतलब कि वो लोगों को ये कह रहे हैं कि सड़क खराब ही ठीक है, कुछ करेगा तो पुलिस आ जाएगा तो पकड़ के लेके चला जाएगा। देखो ये कैसा सोच है, ये सोच, ये डेवलपमेंट का सोच तो नहीं है। तो यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होगा, और आप जानते हैं कि बिहार का डेवलपमेंट नहीं हुआ। हाँ, अपने स्तर से लोग मेहनत करके, मान के चलो कि एजुकेशन के लेवल पे बिहार सबसे पीछे है पूरे देश में, आप जानते हैं, लेकिन जितने लोग पढ़ते हैं उसमें से मैक्सिमम लोग जो है ना भारत के अलग अलग क्षेत्र में जाकर के अपनी योगदान देते हैं, ठीक है, चाहे जैसे हो, चाहे वो सर्विसेज के रूप में योगदान दे, अब पढ़ लिया तो सर्विसेज के रूप में योगदान देंगे, टीचर के रूप में दे या फिर सॉफ्टवेयर के रूप में दे या कैसे भी दे, जर्नलिज्म के रूप में दे, कैसे भी दे। तो पॉइंट समझिएगा, वो अपने तरीके से पढ़ाई किया है तो वहाँ पर गवर्नमेंट का योगदान बहुत लिस्ट रहा है। हाँ, अब गवर्नमेंट कुछ कुछ नीति बनाने लगी है तो चीज़ें इम्प्रूवमेंट होगी। अभी भी नई यूनिवर्सिटी बहुत मुश्किल है। एक यूनिवर्सिटी मुझे ध्यान में आता है कि नालंदा यूनिवर्सिटी को फिर से एक बार ठीक किया जा रहा है, वो भी सेंटर लेवल पे। बिहार लेवल पे नई यूनिवर्सिटी का निर्माण बड़ा मुश्किल दिख रहा है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। तो विकास और वृद्धि समझ में आ गया होगा और उसके मापना भी समझ में आ गया होगा। तो अब आगे हम देखते हैं कि मानव विकास सूचकांक और राष्ट्रीय आय, हम दोनों के बारे में बात करेंगे। तो मानव विकास सूचकांक को आज देख लेते हैं, राष्ट्रीय आय को हम अगले लेक्चर में बात करेंगे। मानव विकास सूचकांक इसलिए देख लेते हैं क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। Human development index HDI, Hindi English दोनों में लिखा हुआ बेटा, परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलिए, ये विकास का मापक है, ये विकास का मापक है। कैसे विकास का मापक है? तो वैसे विकास का मापक है क्योंकि इसके जो आप कैरेक्ट मतलब आ, क्या बोलते हैं कारक देखेंगे, इसके जो आप फैक्टर्स या इंडिकेटर देखेंगे, वो उससे आपको पता चल जाएगा कि ये मानव के विकास की बात करता है, वृद्धि की बात नहीं करता है। इसके इंडिकेटर क्या है वो देखिए। इंडिकेटर से जैसा मैंने आपको इतना सारा समझाया ना विकास, आप इंडिकेटर देखो तो आप को रिलेट करो। जैसे मैंने क्या कहा था हेल्थ के बारे में, हेल्थ है इसमें, मैंने एजुकेशन के बारे में बताया था, एजुकेशन है इसमें, आपके लिविंग स्टैंडर्ड तो लिविंग स्टैंडर्ड है। तो इन स्तर पे, इन स्तर पे अगर किसी देश के माप को माप को दिखाया जाए इस स्तर पे, इस आधार पे, तो वो विकास कहलाएगा। ठीक है, यहाँ पे जीडीपी नहीं लिखा हुआ है, इनडायरेक्टली इसमें जीडीपी इंक्लूड है, लेकिन डायरेक्टली इसमें जीडीपी नहीं लिखा है। इसमें क्या लिखा है? स्वास्थ्य। आपका स्वास्थ्य अच्छा है, आपके देश का स्वास्थ्य अच्छा है, स्वास्थ्य का क्या आ, कहानी है आपके देश में, हेल्थ की क्या कहानी है इसमें आपके देश में, हाँ किस तरीके से गवर्नमेंट ने नीति बनाया है, ठीक है, ये ये सारी चीज़ें, आपके देश का जीवन प्रत्याशा क्या है, ठीक है ना, जीवन प्रत्याशा क्या है, ये सारी चीज़ें जब यहाँ पे दिखाई देने लगता है तो फिर हम यहाँ पे समझ में आ जाता है कि चलो कैलकुलेशन कुछ अलग तरीके से हो रहा है कि मानव क्या है किसी देश में, उसका उसके लिए क्या नियम बनाया गया है और किस तरीके से वो जी रहा है। शिक्षा का क्या स्तर है आपके देश में, बच्चे किस प्रकार की शिक्षा पा रहे हैं, बड़े किस प्रकार की शिक्षा पा रहे हैं, ऑन एन एवरेज एक पूरे जीवन में कितना साल स्कूलिंग में गुजार रहे हैं, ठीक है, वो क्या है आपके। तो इन सारे चीज़ों पे जब कैलकुलेट करते हैं तो हमको पता चलता है कि कहीं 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 मेंटल डेवलपमेंट की बात आ रहा है, यानी कि विकास की बात हो रही है। जब जीवन स्तर की बात आ रही है कि आपका लिविंग स्टैंडर्ड कैसा है, आप गंदा पानी पी रहे हैं, साफ पानी पी रहे हैं, आपका जो घर मकान कैसा है, कच्चा है पक्का है, सैनिटाइजेशन का क्या आ, समस्या है, है ना, और डेफिकेशन का क्या समस्या है, या फिर आप हेल्थ को लेकर के तो बात हम लोगों ने कर लिया, ठीक है। तो ये सारे जीवन के लिविंग स्टैंडर्ड की बात है। आप कपड़े कैसे पहनते हैं, कितने लोग हैं जो भूखमरी का शिकार है जीवन स्टैंडर्ड में, ठीक है, कितने लोग अच्छे कपड़े पर, तो ये सारी चीज़ों पे जब तुलना शुरू होता है तो फिर विकास की बात आ जाती है। और इस विकास में भारत करेंटली दुनिया में 131वां स्थान पे है और नॉर्वे जो है ना पहला स्थान पे है, ठीक है। अब जरा वृद्धि विकास को मैं फिर से एक बार समझाऊंगा, और अगर मेरे तरीके से आप समझ लिए ना तो जीवन भर नहीं भूलोगे। मैं एक बार रिवीजन करा के भी समझाऊंगा। देखो एक मिनट के अंदर में पहले मैं इसको कंप्लीट कर लूँ। इसको बनाया किसने है, यानी मानव विकास सूचकांक को किसने बनाया है, तो एक पाकिस्तान के अर्थशास्त्री थे महबूब उल हक, उन्होंने इसको बनाया है, ठीक है, पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब महबूब उल हक, ठीक है ना। चलिए ये बात मैंने लिखा। और इसको पब्लिश कौन करता है इस रिपोर्ट को, तो इस रिपोर्ट को पब्लिश करता है UNDP, United Nation Development Programme, जिसे हिंदी में बोलते हैं संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, ये इसको पब्लिश करती है। तो यूएनडीपी, अब क्वेश्चन अगला एग्जाम का आ गया, एग्जाम से भी ध्यान रखिएगा कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को कौन पब्लिश करती है, तो UNDP, United Nation Development Programme. किसने बनाया, तो महबूब उल हक ने। भारत का स्थान क्या है, ये क्वेश्चन बहुत वीवीआई है, मतलब कि एक्सट्रीम लेवल का वीवीआई है, कई बार क्वेश्चन पूछा। भारत का स्थान क्या है, 131वां। पहले स्थान पे कौन है, नॉर्वे। अब एक छोटा सा कंपैरिजन और रिवीजन दोनों कर लेते हैं, बड़ा ध्यान से समझिएगा, और मेरा विश्वास है कि अगर जीवन भर के लिए याद ना हो जाए तो फिर ध्यान रखिएगा। मैंने कहा वृद्धि, वृद्धि की बात करते हैं तो हमारा जो जीडीपी है, जीडीपी दुनिया में आज के डेट में छठे सातवें स्थान पे, मैं सातवां स्थान लिख देता हूं, है ना। लेकिन अगर पर कैपिटा इनकम पीपीपी के हिसाब से बात करें, परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से बात करें, जीडीपी एज पर पीपीपी, इसको बोलते हैं क्रय शक्ति क्षमता। हम आगे पढ़ लेंगे, थोड़ा सा समझ लीजिए। अगर क्रय शक्ति क्षमता के हिसाब से बात करें तो हम तीसरा सबसे बड़ा इकोनॉमी है दुनिया में, है ना। ये क्या है, ये जो दोनों बातें मैंने किया ये क्या है, ये ग्रोथ है। मैं दूसरे कलर से लिखता हूं, बड़ा ध्यान से समझिएगा जो मैं समझा रहा हूं। ये क्या है बेटा, ये ग्रोथ है, ग्रोथ है, ग्रोथ। ये क्या है, ग्रोथ है, वृद्धि है। लेकिन HDI में हमारा स्थान 131वां है, तो ये क्या है बेटा, ये डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट है। अगर जीडीपी के हिसाब से हम दुनिया के सातवें बड़े इकोनॉमी है और as per PPP purchasing power parity हम तीसरे बड़े इकोनॉमी है, तो HDI में हम 131वां स्थान कैसे है? हमारा दूसरा, चौथा, पांचवा, अरे कम से कम दसवां स्थान तो रखो, बीसवां स्थान मान लेते हैं, पच्चीसवां रखो, तीसवां रखो, तीसवां स्थान तो रखो। अर्थव्यवस्था में सातवां स्थान और HDI में 131वां स्थान। ये साफ साफ चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि हमारे देश में विकास, वृद्धि तो हुआ है लेकिन विकास नहीं हुआ है। अब लगता है आपको समझ में आ गया होगा वृद्धि और विकास। वृद्धि तो हुआ है कि हम सातवां बड़ा इकोनॉमी बन गए सत्तर सालों की आजादी में, यानी कि तिहत्तर चौहत्तरवां साल पचहत्तरवां साल की आबादी में हम, सॉरी आजादी के पचहत्तरवें साल तक हमने सातवां बड़ा इकोनॉमी बन गया है, तीसरा बड़ा इकोनॉमी पीपीपी से बन गया है, लेकिन हमारा विकास 131वां देश है, यानी 130 देश डेवलपमेंट के मामले में हमसे ऊपर है। और उस डेवलपमेंट में क्या-क्या देखा उन्होंने? उन्होंने शिक्षा देखा, जीवन स्तर देखा, जीवन स्तर एज पर पीपीपी, जीवन स्तर देखा, स्वास्थ्य देखा, यानी कि उन्होंने क्या देखा, हेल्थ देखा, एजुकेशन देखा, standard of living as per PPP देखा। और अगर एज पर पीपीपी देखा तो और शर्म की बात है, क्योंकि एज पर पीपीपी हम तीसरा बड़ा इकोनॉमी है और HDI में 131वां। कितना बड़ा खाई है हमारे वृद्धि और विकास में, और लोग इसको विकास समझ लेते हैं। अगर ये विकास होता तो यहाँ पर 131वां नहीं तीसरा स्थान होता, मरे हुए हालात में दसवां बारहवां स्थान होता, लेकिन विकास के नाम पर हमारे यहाँ कुछ नहीं है। ये रिपोर्ट बताती है यूएनडीपी का।
तो वृद्धि विकास समझ में आ गया। तो हमने इकोनॉमी में क्या क्या बात किया, इकोनॉमी शुरुआत किया, फिर हमने मैक्रो और माइक्रो और मैक्रो के बारे में बात किया, Sectors of Economy की बात करेंगे, Types of Economy की बात किया जिसमें हमने कैपिटलिस्टिक, सोशलिस्ट और आ, क्या बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी की बात की, बंद अर्थव्यवस्था के बारे में बताया, एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। और उसके बाद मैंने बताया कि Sectors of Economy में प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी, टर्सरी में दो भागे बताया मैंने, क्वाटर्नरी और क्वेनरी सेक्टर के बारे में बात किया, ये सारे। उसके बाद हमने बताया वृद्धि और विकास, डेवलपमेंट और ग्रोथ के बारे में, जिसमें हमने कहा कि ग्रोथ को जीडीपी से मापा जा सकता है, पर कैपिटा इनकम से मापा जा सकता है, लेकिन विकास को मापने के लिए HDI या खुशहाली इंडेक्स जैसे चीज़ें हैं जो कि विकास को मापते हैं, है ना। और उसके हिसाब से HDI के हिसाब से हमारा स्थान एक सौ इकतीसवां है, लेकिन जीडीपी के हिसाब से पीपीपी पे हमारा स्थान तीसरा है और नॉर्मल नॉमिनल जीडीपी पे हमारा स्थान सातवां है। तो ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ वृद्धि तो हुआ पिछले बहत्तर तिहत्तर चौहत्तर सालों में, लेकिन विकास के नाम पे हम एक सौ इकतीसवां है, पिछड़े हुए हैं, तो विकास नहीं हुआ। तो अगर कोई लोग कहेगा कि हमारे यहाँ विकास हुआ है तो मत मानिएगा, इकोनॉमिक टर्म में मत मानिएगा, क्योंकि अगर विकास हुआ होता तो यह स्थान एक सौ इकतीसवां नहीं होता। तो आज को क्लास को यहीं पर रोकते हैं, धन्यवाद। अगले क्लास में हम लोग नेशनल इनकम के बारे में बात करेंगे। Thank you.